Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग कम्युनिटी फार्मेसी एंड मैनेजमेंट में चैप्टर नंबर फाइव का लेक्चर नंबर टू, है ना। हम लोगों ने पेशेंट काउंसलिंग के बारे में सब कुछ समझ लिया था और यहां हम लोग पढ़ने वाले हैं इस लेक्चर में काउंसलिंग किसके बारे में, जो कि chronic disease है। क्रोनिक क्या होती है? डिजीज या डिसऑर्डर। क्रोनिक मतलब होता है, एक होता है एक्यूट, एक होता है क्रोनिक। एक्यूट होता है जो तीव्र होता है, कुछ क्षण के लिए आता है फिर चला जाता है, जैसे कि टाइफाइड वगैरह। और क्रोनिक होती है बीमारियां जो लंबे समय तक चलती हैं, या फिर यूं कह लो जब तक इंसान जिंदा रहेगा ये बीमारी उसके साथ रहती है। फॉर एग्जाम्पल बीपी, है ना, हाई बीपी हो गया, डायबिटीज, खत्म नहीं होती बीमारियां। ये ये बीमारियों का इलाज परमानेंट इलाज नहीं है। आप इनको रोक सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो, बट परमानेंट इलाज इनका नहीं है। तो इन्हीं को हम कह सकते हैं chronic disease और डिसऑर्डर, ठीक है ना। अच्छा, आ, कुछ का तो है, जैसे कि अब मानो ट्यूबरक्लोसिस, ये क्रोनिक, ठीक है, ऐसा नहीं कि इलाज नहीं है, लंबी भी बीमारी हो सकती है, जैसे कि टीबी आठ नौ महीने लगते हैं, सात आठ महीने लगते हैं ठीक होने में। तो क्रोनिक के अंदर दो कैटेगरी आती हैं, एक ऐसी बीमारियां जो कभी ठीक नहीं हो सकती लेकिन कंट्रोल की जाती हैं, या ऐसी बीमारियां जैसे ट्यूबरक्लोसिस वगैरह है जो बहुत लंबा समय लेती हैं ठीक होने में। बात समझ में आ गई? ठीक है, दोनों ही क्रोनिक के अंदर आती हैं। तो यहां पर हमें पेशेंट को कुछ खास हिदायतें देनी होती हैं। एज ए फार्मासिस्ट आपको कुछ उनको क्या देना है, काउंसलिंग करनी है उनकी, और बताना है कि कैसे कैसे दवाइयों को लेना है और कैसे अपनी लाइफ को मॉडिफाई करके आपको अपनी जिंदगी जीनी है। उसी के बारे में ये लेक्चर है। काफी सारी बातें आप जानते होंगे इसमें, कुछ बातें शायद ना जानते हो। तो देखो क्या कह रहा है, अब ये स्टार्ट करते हैं हम लोग। The management of chronic illness. Management मतलब कैसे कंट्रोल किया जाएगा, है ना। क्रोनिक इलनेस जो होता है उनको कैसे मैनेज किया जाए कि वो कंट्रोल में रहे। नीड्स लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, सबसे ज्यादा जरूरी चीज जो होती है क्रोनिक इलनेस को ठीक करने के लिए, दवाइयां तो है ही हैं, लेकिन आपको अपनी लाइफस्टाइल का मॉडिफिकेशन करना होता है। अब जैसे बीपी वगैरह है तो आपको अल्कोहल और स्मोकिंग छोड़नी होगी, अदरवाइज आप कितनी भी दवाइयां खा लें और अल्कोहल और स्मोकिंग नहीं छोड़ते हैं तो बीपी आपका बढ़ा ही रहेगा। दवाइयों के साथ साथ कुछ लाइफ में, लाइफ स्टाइल में चेंजेस करने पड़ते हैं, आपके रहन सहन, खान पान, इन सब चीजों में थोड़ा सा क्या करना पड़ता है, चेंजेस करने पड़ते हैं, ठीक है। तो क्या कह रहा है, chronic illness needs lifestyle modification and drug therapy, और साथ साथ में ड्रग थेरेपी भी चाहिए फॉर अ लॉन्ग पीरियड, लंबे समय के लिए। Patient understanding regarding illness, patient को अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए इलनेस के बारे में, जो उसको बीमारी है उसके रिगार्डिंग में पेशेंट को क्या होना चाहिए, पेशेंट की अंडरस्टैंडिंग क्लियर होनी चाहिए कि उसे क्या बीमारी है और कैसे ठीक होती है वो। Is, uh, plays a very important role in management of chronic illness. अब अगर पेशेंट को लग रहा है कि अरे नहीं भाई दवाई खाएंगे हम तो ठीक हो जाएंगे, कुछ भी खाते पीते रहें, तो फिर दिक्कत है। तो पूरी बीमारी की नॉलेज भी पेशेंट को होना जरूरी है, ठीक है। आगे देखें अगर हम तो क्या कह रहा है, इफेक्टिव पेशेंट काउंसलिंग, जो पेशेंट की काउंसलिंग है, makes the patient understand his और हर इलनेस, ठीक है ना। अगर हम पेशेंट की काउंसलिंग अच्छे से करें तो उससे क्या है, पेशेंट अपनी बीमारी को अच्छे से समझ सकता है, नेसेसरी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन कर सकता है and pharmacotherapy in a better way, जो फार्माकोथेरेपी है उसको बेटर वे अच्छे से अप्लाई करेगा and thus enhance patient compliance. और इस प्रकार जो पेशेंट का कॉम्प्लियंस है, यानी कि ओवरऑल जो उसका मॉडिफिकेशन है, ड्रग थेरेपी है, वो सबको वो अच्छे से अपनाएगा, ठीक है। तो पेशेंट की अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी है बीमारी को लेकर के। The pharmacist has immense responsibility, immense मतलब सबसे बड़ी जिम्मेदारी फार्मासिस्ट की होती है, क्योंकि वही काउंसलिंग करता है, ठीक है। In counselling patient with chronic illness, the counselling pharmacist, जो फार्मासिस्ट काउंसलिंग करता है, should possess adequate knowledge. Adequate मतलब पर्याप्त, उसको जो फार्मासिस्ट काउंसलिंग कर रहा है उसके पास बीमारी को लेकर के पर्याप्त नॉलेज होनी चाहिए and should be an effective communicator, है ना। कम्युनिकेशन स्किल जो हमने सीखा था, तो उसको एक अच्छा कम्युनिकेटर भी होना है जिससे कि वो काउंसलिंग करते वक्त पेशेंट के साथ तालमेल बैठा सके। क्लियर है बातें? इसके रिगार्डिंग में कुछ नियम है, इसके रिगार्डिंग में कुछ रूल्स हैं। तो कह रहा है कंटेंट ऑफ पेशेंट काउंसलिंग, कि आखिरकार हमें कंटेंट क्या रखना है। तो ये हम लोगों ने एक थोड़ा सा समझ भी लिया है, पीछे एक लेक्चर था। बट अगर हम बात करें ओमनीबस बजट रिकंसिलिएशन एक्ट ओबरा की, जो कि 1990 फिर 19, अ, ओबरा नाइन, अच्छा 1990 लिख दिया, यहाँ पर डेट अलग होनी चाहिए, 91 या 92 होगी, ठीक है, इसको मॉडिफाई कर दूंगा, यहाँ पर डेट थोड़ी चेंज होगी जो बाद में करेक्शन, करेक्शन हुआ था थोड़ा सा। तो एक्ट जो है ओबरा 1990 गाइडलाइंस, जो ओबरा की गाइडलाइंस है वो स्पेसिफाई करती है that pharmacist should discuss at least the following point while counselling the patient. कि ओबरा कहता है, यानी कि जो एक्ट है वो कहता है कि जब भी फार्मासिस्ट काउंसलिंग करेगा chronic disease को लेकर के, तो ये जो कम से कम है 10 पॉइंट, इन 10 पॉइंट को जरूर जरूर क्या करेगा, डिस्कस करेगा, अदरवाइज वो काउंसलिंग पूरी नहीं मानी जाएगी। इसके अलावा और डिस्कस कर सकता है, लेकिन ये 10 पॉइंट जरूर से डिस्कस करने हैं। जैसे कि name and description of the medicine, medicine का नाम क्या है और उसका पूरा डिस्क्राइब करना है कि कैसे काम कर रही है वगैरह वगैरह। डोजेस फॉर्म किस रूप में लेना है, tablet, capsule, route of administration क्या रहेगा, ठीक है, क्या आप इसको टैबलेट के रूप में ले सकते हैं, सिरप के रूप में, इंजेक्शन के रूप में, कैसे लेना है और क्यों लेना, क्यों जरूरी है। ड्यूरेशन ऑफ थेरेपी, ये तो पक्का बताना कि कब तक चलेगी, अगर बीच में तोड़ दी, जैसे कि टीबी के केस में क्या होता है, एक दिन भी डोज मिस होती है तो पूरी थेरेपी रिपीट करनी पड़ती है।
Special directions and precautions for preparations, ठीक है ना, कोई खास निर्देश है या प्रिकॉशंस है प्रिपरेशन दवाई ववाई को लेकर के, तो वो बतानी है उसको। Administration and the use of prescribed drug by the patient, किस तरह से जो दवा लिखी गई है उसे एडमिनिस्टर लेना है, ठीक है, जो दवा या यूज करनी है जो डॉक्टर के द्वारा लिखी गई है। कॉमन साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं या एडवर्स इफेक्ट क्या हो सकते हैं या क्या इंटरेक्शन हो सकते हैं। कई बार हो सकता है लंबे समय तक दवाई खा रहे हो तो कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं बॉडी के अंदर, तो उसको बताना है जिससे कि वो घबराए नहीं, ठीक है। थेरेपेटिक कॉन्ट्राइंडिकेशंस, क्या क्या कॉन्ट्राइंडिकेशंस हो सकते हैं, यानी कि क्या क्या चीजें आपको नहीं लेनी है, किस प्रकार की दूसरी मेडिसिन आप इस मेडिसिन के साथ नहीं लेंगे। प्रॉपर स्टोरेज कैसे करना है, कहां कहां रखना है, प्रॉपर स्टोर रखना है दवाई को। प्रिस्क्रिप्शन रिफिल इंफॉर्मेशन, कब कब आपको अपना रिफिल करना वापस से दवाई, है ना, सात सात दिन बाद, दस दस दिन बाद, महीने महीने बाद आपको दवाइयों को रिफिल करवाना वापस से मतलब लेना है। Action to be taken in case of missed dose, अगर डोज मिस हो जाए तो आपको क्या करना है। एटलीस्ट ये दस पॉइंट आपको जरूर उसके साथ क्या करने हैं, डिस्कस करने हैं, ठीक है ना। आगे आते हैं, अब कह रहा है patient counselling point for hypertension. अब हाइपरटेंशन को लेकर के एक फार्मासिस्ट क्या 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 काउंसलिंग दे सकता है। तो बेटा यहां पे देखो, थोड़ा सा एक चीज का ध्यान रखना, काउंसलिंग दो तरीके से होती है, काउंसलिंग दो तरीके से है, ठीक है, ये कंबाइंड है। काउंसलिंग दो कैटेगरी में आती है, हम कह सकते हैं। एक होती है जैसे कि कंटेंट ऑफ पेशेंट काउंसलिंग, इसमें हम पेशेंट को क्या बता रहे हैं, ठीक है, और एक होती है मेडिसिन, उसकी दवाइयों को लेकर के क्या काउंसलिंग है। तो हमारे में जो पेशेंट काउंसलिंग है ना, ठीक है, एक पेशेंट की काउंसलिंग होती है और एक दवाई की काउंसलिंग होती है। तो पेशेंट की काउंसलिंग में क्या-क्या बातें रहेंगी, हमें उसे बताना पड़ेगा कि जो हाइपरटेंशन है वो साइलेंट किलर है। उसे बताना पड़ेगा कि भाई देखो, हो सकता है तुम्हारा बीपी 140, 150 हो जाए और तुमको कोई फर्क ना पड़े, लेकिन तुम्हारे अंदर से जो तुम्हारा हार्ट है, तुम्हारे ऑर्गन्स हैं, वो डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, और एकदम से फर्क पड़ेगा। तो ये साइलेंट किलर है, चुपचाप आके मौत देता है, इसीलिए इसको कंट्रोल रखना जरूरी है। वो बताएगा फार्मासिस्ट पेशेंट को should advise the importance of taking medication regularly at the same time, कि आपको जो दवा खानी है वो सेम टाइम पे खानी है। मान लो सुबह मॉर्निंग में आठ बजे खा रहे हैं, फिर आठ ही बजे खाएं उसे, ये नहीं कि आठ, एक दिन आठ बजे खा लिया, अगले दिन दस बजे खा रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। आपको सेम टाइम पे, क्योंकि दवाई का जो इफेक्ट होता है ट्वेंटी फोर आवर का, वो उसके बाद फिर खत्म हो जाता है। आज आपने आठ बजे खा लिया, अगले दिन बारह बजे खा रहे हैं, तो चार घंटे में दवाई का असर खत्म हो चुका है, चौबीस घंटे वाली दवाई का, वो बीपी क्या कर जाएगा, उसमें राइज कर जाएगा।
Advise the patient not to stop medication abruptly. Abruptly मतलब एकदम से, उसको बताना है कि अगर पे-, दवाइयां जब बंद होंगी तो आप खुद से एकदम से बंद नहीं करेंगे, डॉक्टर अपने अकॉर्डिंग बंद करता है ना, डोज धीरे धीरे कम करते करते करके, ठीक है। Should monitor the side effect and give necessary advice. वो क्या करेगा, जो भी साइड इफेक्ट आ रहे हैं उनको मॉनिटर करेगा। जो कोई भी साइड इफेक्ट है पेशेंट आके बताता है कि हाँ मेरे को ये सब दिक्कतें हो रही हैं, तो उसको मॉनिटर करेगा और जो जरूरी एडवाइस है वो देगा। Should counsel the patient regarding, वो पेशेंट को इन पॉइंट्स के बारे में क्या करेगा, काउंसिल करेगा। क्या क्या पॉइंट है, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, कहेगा भैया छोड़ दो दारू, छोड़ दो स्मोकिंग, छोड़ दो, ठीक है ना, ल-, रेगुलर एक्सरसाइज करो, अपना वजन गिराओ, sodium and calorie restriction, sodium कम खाओ, नमक कम खाओ, कैलोरी कम खाओ, restriction of saturated fat, saturated fat कम खाओ, अनसैचुरेटेड ज्यादा खाओ, ठीक है। इंक्रीज, कौन कौन से सैचुरेटेड होते हैं, कौन कौन से अनसैचुरेटेड होते हैं, उनके बारे में बताएगा। Increase intake of dietary fibre, fibre वाली चीजें ज्यादा खाओ, ठीक है। रेस्ट्रिक्शन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करनी है, तनाव नहीं लेना है ना, टेंशन नहीं पालनी ज्यादा। Caution while using cold remedies containing sympathomimetic, अगर कभी सर्दी जुकाम खांसी होता है तो जो सिम्पैथोमिमेटिक ड्रग्स होते हैं, सिम्पैथोमिमेटिक, उम्मीद कर रहा हूं कि ये अब समझ में आता होगा, फार्माकोलॉजी में पढ़ा है हम लोगों ने, ठीक है ना, और यहां तक कि हमने इसको फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में भी पढ़ा हुआ है। क्लियर है क्या होते हैं, फटाफट कमेंट करो क्या होते हैं सिम्पैथोमिमेटिक्स, ठीक है। इन ड्रग्स को लेते हुए ध्यान रखना है जब आप ये बीपी की दवाई ले रहे हैं। फिर क्या कह रहा है, एक तो ये बात हो गई, फिर कह रहा है method to improve adherence to drug therapy, कि ड्रग से वो चिपका रहे, मतलब ड्रग को रेगुलर लेता रहे, टाइम से लेता रहे। उसके लिए क्या करेगा, वो simplify the drug regimen, drug लेने के तरीके को सिंप्लीफाई कर देगा, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं बनाएगा कि आधे घंटे बाद लेनी है, 10 घंटे बाद लेनी है, सॉरी आधे आधे घंटे बाद लो, ठीक है, 4 तरह की दवाइयां ना देकर के एक तरह की दवाई को रखेगा, तो वो उसको सिंप्लीफाई करेगा। Avoid side effect by starting with low doses, ठीक है, कोशिश करेगा कि छोटी डोज स्टार्ट करे। अगर कोई 50 एमजी की दवा है तो 10-10 एमजी से स्टार्ट करे, पहले 10 एमजी, फिर 20 एमजी, फिर 30 एमजी, उससे क्या है साइड इफेक्ट नहीं होंगे। शेड्यूल ड्रग डोजेस वंस या ट्वाइस डेली, एक दिन में एक बार या दो बार खाने के लिए दवा रहे, दिन में चार-चार बार ना खानी पड़े, अदरवाइज पेशेंट थोड़ा सा क्या होता है नहीं ले पाता चार-चार बार। Label prescription clearly indicate the purpose of drug, जो ड्रग है उसको लेबल करेगा प्रॉपरली कि किस पर्पस से है, क्या है, और उसका पर्पस ड्रग का मेंशन होना चाहिए उसके लेबल के ऊपर। Provide written, uh, written schedule oblique pill box for patient taking multiple drugs, ठीक है ना, कोशिश करेगा कि उसे रिटर्न शेड्यूल दे कि आपको ये दवा कब खानी, ये दवा कब खानी। अगर मल्टीपल ड्रग खा रहा है, 4-5 तरह की दवाइयां खा रहा है, तो लिख करके शेड्यूल दे कि दवा नंबर 1 ये अब खानी है, ये अब खानी है, ये अब खानी है, या पिल बॉक्स बना दे, अलग अलग डिब्बियां कर दे, 4-5 तरह के, उस पर नंबर डाल दे 1 2 3 करके, मो-, 1 वाली मॉर्निंग में 8 बजे, 2 वाली मॉर्निंग में 10 बजे, इस तरीके से वो उसको मेंशन कर सकता है, तो उसके लिए आसान हो जाता है पेशेंट के लिए, ठीक है।
उसके बाद अगर हम बात करें दवाइयों को लेकर के, देखो पेशेंट काउंसलिंग हमारी जो है यहाँ पर ये खत्म हो जाती है कि पेशेंट को हम लोग किस तरीके से बता रहे हैं। बात करें इसके अलावा कि जब जैसे कि मान लो बीपी में, हाई बीपी में डाययूरेटिक्स का इस्तेमाल होता है, बीटा ब्लॉकर्स का इस्तेमाल होता है, ठीक है, एसिटाइल कोलिन स्ट्रेस इनहिबिटर का इस्तेमाल होता है और कैल्शियम चैनल ब्लॉकर का इस्तेमाल होता है। अब होता क्या है, ये दवाइयां यूज करते वक्त कई बार कुछ साइड इफेक्ट्स आते हैं, तो फार्मासिस्ट का काम क्या है, select appropriate dose timing to avoid frequent urination. वो ऐसी टाइमिंग सेट करेगा डायूरेटिक्स के लिए कि रात में नहीं देगा, दिन में रखेगा, क्योंकि रात में फिर बार बार उठेगा अगर, अगर पेशेंट पेशाब के लिए तो उसकी नींद खराब हो जाएगी। तो ऐसी टाइमिंग सेट करेगा कि वो बार बार पेशाब ना आए, खासकर ऐसे टाइम पे जब वो रेस्ट कर रहा हो। Explain about the possibility of drug interaction, क्या क्या इंटरेक्शन हो सकते हैं, ठीक है, वो उसको समझाएगा। मॉनिटर हाइपोटेंशन, जब बीटा ब्लॉकर लेते हैं तो हाइपोटेंशन की बीपी तो नहीं एकदम से गिर गया कहीं, चक्कर तो नहीं आ रहे, सरदर्द तो नहीं हो रहे, ब्रेडिकार्डिया तो नहीं हो गया, ठीक है। ACE inhibitor, monitor for hypotension, dizziness, cough, taste disturbance, कोई मुंह का स्वाद तो नहीं खराब हो गया। यानी कि जिस दवा के जो साइड इफेक्ट हो सकते हैं, फार्मासिस्ट का काम यह है कि वो उसको टाइम टाइम पे पूछता रहे जब जब चेकअप के लिए वो आता है, या उसको बता दे कि कभी ऐसा कुछ लगे आपको तो आके इन्फॉर्म करें तुरंत, ठीक है ना। और सीसीबी ले रहा है तो monitor for swollen joints, joint तो नहीं सूज गए हैं, ठीक है, जैसे निफिडिपिन वगैरह जब लेते हैं तो जॉइंट्स वगैरह स्वेल कर जाते हैं। Educate the patient to swallow the extended release tablet as a whole, जो एक्सटेंडेड रिलीज टैबलेट होती है उसको तोड़े नहीं, पूरी पूरी एक बार में खाए। तो ये कुछ दवाइयों को लेकर के इंस्ट्रक्शंस होते हैं जो उसको समझाने होते हैं पेशेंट को कि आपको ऐसा ऐसा करना है। तो इस तरीके से ये पेशेंट की काउंसलिंग पूरी होती है, यानी कि एक तो उसको पर्सनल दी क्या क्या करना है, फिर उसको क्या क्या जो दवाइयां चल रही हैं, फार्मासिस्ट को पता होता है कि कौन सी दवाई चल रही है, डाययूरेटिक चल रही है, बीटा ब्लॉकर चल रही है, उसके अकॉर्डिंग फिर उसको इंस्ट्रक्शन देने होते हैं कि आपको ये ये काम करने हैं, ऐसे कोई प्रॉब्लम आती है तो फटाफट इन्फॉर्म करना है, आकर मिलना है, ठीक है। तो ये सारे क्या हो गई, उसकी काउंसलिंग कंप्लीट हो जाती है। Now patient counselling for diabetes, तो सिंपल है, डायबिटीज में क्या रहेगा, जनरल डाइटरी एडवाइस देंगे सबसे पहले आप खाने पीने को लेकर के उसको क्या करेंगे, एडवाइस देंगे। Try to cut down fat, particularly animal fat, fat ना लें, शुगर ना लें, शुगरी फूड ना लें, सबको पता है। यूज लेस साल्ट, नमक भी कम खाएं, ठीक है। Eat regular meals based on starchy food such as bread, potato, rice और सीरियल्स। जो रेगुलर फूड है उसको लेते रहें, उसमें कुछ भी आपको कम नहीं करना है। Try to eat at least 5 portions of fruit vegetables every day. 5 portion यानी कि 5 प्रकार के आप फ्रूट खाएं और 5 प्रकार की वेजिटेबल खाएं पर डे, ठीक है ना।
Okay, use cereals, mixed coarse grain, है ना, सीरियल्स पता है ना, अनाज जो होता है या कोर्स ग्रेन होते हैं, होल पल्सेस, दालें वगैरह है, सलाद है, फ्रूट्स है, वेजिटेबल है, ब्राउन ब्रेड है, foods containing dietary fibre, oats, pulses, ये सब चीजें लेने की ज्यादा कोशिश करें। अवॉइड शुगर, हनी, जैगरी, गुड़, sweet, white rice, white bread, इन सबको अवॉइड करें। सैचुरेटेड फैट लाइक घी, बटर को 7% ऑफ टोटल कैलोरिक इंटेक से कम रखें और डाइटरी कोलेस्ट्रॉल इंटेक आपका लेस देन 300 mg पर डे होना चाहिए। तो ये आप उसको एक डाइट को लेकर के क्या देंगे, सलाह मशवरा करेंगे क्या क्या खाना है और क्या क्या नहीं खाना है। ये तो बहुत से बच्चे खुद भी आप जानते होंगे, तो आप खुद भी बना करके लिख सकते हैं। अब फिर कह रहा है टेक रेगुलर एरोबिक एक्सरसाइज, ठीक है ना, आपको लगातार क्या लेना है, एरोबिक, यानी कि एरोबिक मतलब क्या होता है, एक तरह से जो आपकी थोड़ा सा हार्ट बीट बढ़ाए, ठीक है, धड़कने बढ़ाए, ऐसी एक्सरसाइज आपको करनी है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, wear well fitting protective footwear. आपको पैर, इसमें आगे कॉन्सेप्ट भी आएगा जो एक्चुअली क्या होता है, पैर जो होते हैं ना, जो डायबिटीज पेशेंट होते हैं उनके पैरों की नसें जो या फिर हमारे हाथ की जो नसें होती है ना, वो क्या डैमेज जल्दी होती है हाई शुगर की वजह से, तो उसका ध्यान रखना होता है। इसीलिए ऐसा फुटवेयर पहने कि आपको चोट ना लगे, प्रोटेक्टिव फुटवेयर होना चाहिए, आपके पैर को प्रॉपर कवर करे। Drink adequate liquid before, during and after exercise. अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उससे पहले, एक्सरसाइज करते समय और उसके बाद आप इतना पा-, मतलब पेट भर के नहीं, इतना पानी पिए कि आपको डिहाइड्रेशन नहीं होना चाहिए, दिक्कत कर जाएगा नहीं तो। Keep rapidly absorb carbohydrates on hand, ठीक है ना। ईट अ स्नैक, आपको स्नैक लेना है 15-30 minute before exercise and again after 30 minutes during, uh, again every 30 minute during exercise. यानी कि जो स्नैक्स होते हैं, है ना, आपको स्नैक्स लेते रहना है 15-30 मिनट एक्सरसाइज से पहले और 30 मिनट, हर 30-30 मिनट में थोड़ा बहुत कुछ खा लेना है अगर आप बहुत लंबी एक्सरसाइज कर रहे हैं तो। रेगुलर एक्सरसाइज इज इसेंशियल, लगातार एक्सरसाइज करना जरूरी है, specially for patient with type 2 diabetes mellitus. अगर टाइप 2 डायबिटीज मेलाइटस है तो उनको रेगुलर एक्सरसाइज करना जरूरी है। ब्रिस्क वॉक, ब्रिस्क वॉक मतलब हल्का फुल्का चलना, ब्रिस्क वॉकिंग, ठीक है ना। 30 से 60 minute per day and 5 day per week, ये आपको करना है। एक टहलना, ब्रिस्क वॉक को हम लोग कह सकते हैं टहलना, लिख लो इसकी हिंदी, ठीक है ना। Exercise schedule must be suited for each individual according to his और हर फिजिकल स्ट्रेंथ। एक्सरसाइज जो आप करोगे वो हर किसी की फिजिकल स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग होना चाहिए। कोई हेल्दी है तो थोड़ा ज्यादा कर लेगा, कोई कमजोर है थोड़ा कम कर लेगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि ज-, ज्यादा ही ज्यादा करनी है। Patient with nephropathy should avoid strenuous exercise. Nephropathy है ना, जो नर्व डैमेज हो रही है अगर, तो उसको हैवी एक्सरसाइज से बचना है।
Take measures for exercise induced hypoglycaemia. अगर एक्सरसाइज के बाद आपको हाइपोग्लाइसेमिया होता है तो फिर ध्यान रखना है आपको, फिर उसी, उसी के अकॉर्डिंग आपको एक्सरसाइज करनी है। Avoid exercise in extreme temperature, बहुत हाई टेम्परेचर पे, यानी तो गर्मी में कहीं आप जिम वगैरह जा रहे हैं, वहाँ पे बहुत गर्मी है, कूलिंग नहीं है, तो ऐसी जगह पे आपको एक्सरसाइज नहीं करनी है, ठीक है ना। तो ये कुछ क्या है, take regular aerobic exercise, exercise को लेकर के कुछ बातें हो गई, फूड को लेकर के हो गई, फुट केयर, जैसे मैंने बताया फुट केयर का क्या रहता है, हमारे पैरों की जो नसें होती हैं डायबिटीज की वजह से वो डैमेज होने लगती हैं, तो हमको उसका ध्यान रखना होता है, ठीक है। तो regular foot examination should be done, पैरों का रेगुलर एग्जामिनेशन करवाना है डॉक्टर से। टाइप 2 डायबिटीज जो होता है उनको साल में कम से कम एक बार चेक कराना है। Avoid activities that can injure the feet, ऐसी एक्टिविटी से बचना है जो आपके पैरों में जख्म पैदा कर दें, क्योंकि डायबिटीज की वजह से एक तो जख्म जल्दी सही नहीं होता है और नर्व्स डैमेज हो रही होती है तो बहुत दिक्कत हो जाती है। Use care while trimming the nails, नाखून काटते समय ध्यान रखें कि, आ, कटे नहीं, हमारा जो मसल्स वगैरह होता है। Wash and check the feet daily, जो फीट है उसको वॉश करें, डेली चेक करें। Use lukewarm water and mild soap, हल्का गुनगुना पानी और साबुन लेकर के पैरों को रेगुलर धुलना है। Gently pat your feet dry and apply a moisturising cream और लोशन, ऐसे ना थपथपाना है पैर को, सुखा लेंगे फिर हल्का सा लोशन लगा लेंगे। पैरों का ध्यान बहुत कायदे से रखना है, जरूरी होता है, ठीक है। पैर के साथ साथ आंखों की भी दिक्कत बहुत ज्यादा होती है, जिनको बहुत सीरियस डायबिटीज होती है, आंखों की नसें भी क्या होती है, डैमेज होती है, अंधापन आ सकता है। तो रेगुलर ऑप्थोम-, आ, ऑप्थेल्मोलॉजिकल एग्जामिनेशन भी होना चाहिए, यानी कि आप उसको समझाएंगे। देखो ये सब जो मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब आप ये किसी पेशेंट को बता रहे हैं। फुट केयर करना है, आपको आंखों का ध्यान रखना है। पेशेंट विद एस्टेब्लिश्ड रेटिनोपैथी, अगर आपको आंखों की रेटिनोपैथी है, आंखों की बीमारी है, should be examine by an ophthalmologist, यानी कि आई डॉक्टर से दिखाना है at least every 6 to 12 month, हर 6 महीने में या साल में एक बार पक्का उसे आंखों की जांच करवानी है। Monitor your blood glucose by finger prick test, है ना, ग्लूकोमीटर वगैरह होता है, उससे आप रेगुलर चेक करेंगे। This allow to alter insulin dose and contact care team if concern. आप जब लगातार चेक करते रहेंगे उससे, तो उससे क्या आप इंसुलिन को अपना बदल सकते हैं कि इंसुलिन कब लेनी है, ज़्यादा कब नहीं लेनी है, उसकी डोज चेंज हो सकती है। You should attend your hospital clinic for an annual review to screen for diabetes complications. आप साल में एक बार आएंगे और अपना पूरा चेकअप कराएंगे डायबिटीज को लेकर के, ठीक है, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस है, क्या क्या नहीं है वगैरह वगैरह। आपको ना साल में एक बार आकर के पूरा रूटीन चेकअप करवाना है। तो ये सब काउंसलिंग हो गई डायबिटीज को लेकर के, है ना। तो इसमें बहुत सारी बातें हैं, जब आप पढ़ेंगे तो आधे ज्यादा भूल जाएंगे, <laughs> नो डाउट। तो यहाँ पे फिर वही बात है, कम से कम 10 पॉइंट्स वाला बात मैं बताऊंगा, 5 नंबर में आ रहा है तो कम से कम आप 10 पॉइंट्स लिखेंगे काउंसलिंग के, ठीक है, जिसमें आप एक्सरसाइज, फूड, एक्सरसाइज हो गया, फुट केयर हो गया और ऑप्थेल्मोलॉजिकल एग्जामिनेशन हो गया, 4 पॉइंट तो हमारे पास यही हो जाते हैं।
ओके, फिर अगर हम बात करें इंसुलिन थेरेपी की, अगर इंसुलिन थेरेपी चल रही है तब क्या एडवाइस करोगे उसे? तो इंजेक्शन टेक्निक है ना, इंजेक्शन की निडल छोटी सी होती है, कैसे घुसाना है, सीधा घुसाना है, तिरछा घुसाना है, इंजेक्शन कैसे लगाना है आपको, उसके बारे में एडवाइस किया जाएगा। ऑनसेट एंड पीक एक्शन, कितनी देर में उसका असर शुरू होगा और कितनी देर में पीक एक्शन हो जाएगा उस इंसुलिन इंजेक्शन का, ये भी बताएंगे आप उसे। कहाँ इंसुलिन स्टोर करनी है और अगर सही से स्टोर नहीं करोगे, धूप में रख दी है तो उसकी स्टेबिलिटी रहेगी कि नहीं रहेगी बताना पड़ेगा आपको, क्योंकि हम सब जानते हैं इंसुलिन को अगर धूप में रख दिया है गर्म जगह पे तो वो इंसुलिन फिर काम की नहीं रहती। Patient receiving insulin should have at least annual questioning about the recognition of hypoglycaemia, ठीक है ना। तो जो लोग इंसुलिन ले रहे हैं वो एटलीस्ट साल में एक बार उनसे सवाल जरूर पूछा जाना चाहिए कहीं आपको हाइपोग्लाइसेमिया की दिक्कत तो नहीं आ रही है, शुगर कम तो नहीं हो जा रही आपकी, ये जरूर पूछना उनसे। Patient receiving bed time insulin, जो पेशेंट बेड टाइम इंसुलिन यानी कि सोते समय इंसुलिन लेते हैं, should be monitored for hypoglycaemia, उनको जरूर से चेक करना है कि लगा तो लिया सोते टाइम, पता चला सो गए और हाइपोग्लाइसीमिया हो गया तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। By asking about nocturnal sweating, ऐसा कैसे पता चलेगा? रात में पसीना निकल रहा बहुत ज्यादा, पल्पिटेशन, घबराहट हो रही है, बुरे सपने आ रहे हैं। ये कब होता है? जब ग्लूकोज लेवल बॉडी में डाउन हो जाता है ना, रात को सोते वक्त जो लोग इंसुलिन का इंजेक्शन लगा लेते हैं और उनका ब्लड ग्लूकोज लेवल बहुत डाउन हो गया, हाइपोग्लाइसेमिया वाली कंडीशन आ गई, तो ये सारी कंडीशन उनके साथ क्रिएट हो जाती है। Change the site of injection, injection की जगह आप कब बदलेंगे, कैसे बदलेंगे, कहाँ कहाँ लगा सकते हो, वो सब बातें आपको इंसुलिन थेरेपी जिनकी चल रही है वो बातें बतानी पड़ेंगी। देन मेडिकेशन की बात कर लें, टैबलेट वगैरह जो लोग खा रहे हैं उनको क्या करना है आपको, जो लोग टैबलेट खा रहे हैं उनको बताना पड़ेगा आपको, medicine do not cure the disease, दवाई डायबिटीज का इलाज नहीं है, and need to be taken on regular basis for controlling diabetes. आप केवल दवाइयों को लेकर के उसे कंट्रोल कर सकते हैं, वो उसका इलाज नहीं है, तो इसलिए आपको रेगुलर लेनी है। क्लियर है बातें? Never stop the treatment without consulting physician और एनी रीजन। आप अपना ट्रीटमेंट कभी भी डायबिटीज का रोकेंगे नहीं बिना फिजिशियन से कंसल्ट किए या किसी और वजह से, अदरवाइज एकदम से शुगर आपका बढ़ेगा। Do not become victim of some advertisement, आप किसी एडवर्टाइजमेंट का शिकार ना हो कि हाँ ये खा लो तो डायबिटीज जड़ से खत्म हो जाएगी, नहीं होती, ठीक है ना। क्लेमिंग टू क्योर डायबिटीज, अगर कोई ऐसा क्लेम कर रहा है तो उसके आप शिकार ना बने। Do not take some herbal और other types of alternative medicine, herbal या किसी और प्रकार की मेडिसिन ना लें without consulting the medical experts. तो होता क्या है, कई बार हर्बल मेडिसिन ले ली जाती है, वो भी, अ, अ, शुगर को डाउन कर रही है, आप मेडिसिन भी खा रहे हैं वो भी शुगर को डाउन कर रही है, तो आपकी बॉडी का शुगर लेवल बहुत ज़्यादा डाउन हो सकता है। तो इसीलिए आपको अगर जो आप एलोपैथिक मेडिसिन खा रहे हैं तो हर्बल मेडिसिन ना खाएं, या हर्बल खा रहे हैं तो एलोपैथिक मत खाएं, डबल इफेक्ट हो सकता है, बीपी, अ, बीपी बोल रहा हूं, डायबिटीज, शुगर लेवल बॉडी का बहुत ज्यादा नीचे गिर सकता है।
Avoid low blood sugar level, ठीक है, and carry sugar source at all time. कोशिश करना है कि लो शुगर लेवल ना हो जाए। डायबिटीज बेशक हो, लेकिन शुगर का एक शुगर आपको अपने पास रखनी है, क्योंकि आप कई बार जब डोज लेते हैं इंसुलिन का या मेडिसिन खाते हैं, कई बार शुगर एकदम से गिर जाती है, तो आपकी बॉडी को शुगर की जरूरत पड़ सकती है। इसीलिए सु-, अ, शुगर का सोर्स क्या हो सकता है? एक टॉफी, एक चॉकलेट आप रख सकते हैं अपने साथ, ठीक है। टेक मेडिसिन रेगुलरली, आपको मेडिसिन लगातार लेनी है, at the same time of the day and do not miss the dose. Same समय पे लेनी है, जिस टाइम खाते हैं, और मॉर्निंग में ले रहे हैं, दोपहर जिस समय ले रहे हैं सेम समय ले रही है, डोज को मिस नहीं करनी है। In case of miss dose take it as soon as you remember. अगर डोज मिस हो जाती है तो जितना जल्दी हो सके याद आ जाए तुरंत ले लें। But if it is almost time for the next dose, अगर अगली डोज का समय हो गया, मान लो सुबह और शाम को लेनी थी, सुबह की भूल गए हो और फिर शाम को याद आया, तो फिर मिस कर दो। Skip the miss dose and return to the regular schedule. फिर जो सुबह की डोज छूट गई, ये नहीं कि शाम को उसको भी खा लो, ऐसा नहीं करना, ठीक है। फिर सुबह की छूट गई, छूट गई। हाँ, सुबह की जो छुट्टी हुई है दो चार घंटे में याद आ जाए तो आप खा सकते हैं, लेकिन ये नहीं कि अब शाम को याद आ रही है, शाम की भी डोज है, फिर सुबह वाली डोज आप रिपीट नहीं करेंगे, ठीक है। Never take double dose, double dose तो लेना ही नहीं है, हाइपोग्लाइसीमिया हो जाएगा। Take only sugar free syrup. Syrup market में बहुत सारे हैं जो कि शुगर फ्री होते हैं। खांसी जुकाम बुखार के लिए अगर सिरप आप ले रहे हैं तो शुगर फ्री होना चाहिए। Keep all your medicine away from heat. Heat से दूर रखेंगे सारी दवाइयों को, मॉइस्चर से दूर रखेंगे, सनलाइट से दूर रखेंगे, बच्चों से दूर रखेंगे और जानवरों से दूर रखेंगे, क्योंकि अगर गलती से खा ली गई तो उनका भी, अ, शुगर डाउन हो जाएगा। Diabetes and tuberculosis have been shown to have the close connection. Diabetes का और ट्यूबरक्लोसिस का काफी क्लोज कनेक्शन है। Do not ignore any symptom of TB, specially cough of any duration. अगर किसी समय आपको डायबिटीज है और साथ साथ टीबी के लक्षण आ रहे हैं तो इसको आप इग्नोर ना करें, इनका आपस में क्लोज कनेक्शन है, ठीक है ना। तो ये चीज ध्यान रखेंगे। तो काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं बताने के लिए, तो चार पांच पॉइंट है, इन पांच छह पॉइंट के अंदर आप दो दो पॉइंट बना देंगे तो आपका काउंसलिंग का अच्छा खासा आंसर तैयार हो जाएगा। फिर आप दवाइयों के बेस पर, ये बेटा जो दवाई मेडिसिन वाला है, मेडिसिन वाला पार्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको छोड़ सकते हो, लेकिन अगर लिखते हैं तो काफी अच्छा है। मेडिसिन वाले पार्ट से क्या मतलब है, मान लो अगर ड्रग की कैटेगरी सल्फोनिल यूरिया दिया जा रहा है तो explain the method to prevent, detect and manage hypoglycaemia, क्योंकि ये लेने से हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है। Monitor for symptoms of jaundice, इसको लेने से जॉन्डिस हो सकता है, जॉन्डिस के सिम्टम्स से मॉनिटर करना है। Ask for history of sulphur sensitivity, क्योंकि सल्फोनिल यूरिया है तो कहीं सल्फर से सेंसिटिव तो नहीं है बॉडी पेशेंट की, ये आपको पूछना है। तो सेम चीज जो मेडिसिन दी जा रही है उसी के अकॉर्डिंग होने वाले उसके एडवर्स इफेक्ट के बारे में पेशेंट से जानना है। अगर इंसुलिन दे रहे हो तो उसको एजुकेट करोगे रिगार्डिंग न्यूअर इंसुलिन एडमिनिस्ट्रेशन, जो नए नए इंसुलिन मार्केट में आ रही है उसके बारे में बताओगे, ठीक है। प्रॉपर स्टोरेज के बारे में बताओगे। Ask the patient to carry chocolates और other sweet during travel and ask him not to miss the meal.
ठीक है ना। इंसुलिन ले रहे हो तो उसको स्वीट पक्का कैरी करे। कई बार क्या होता है, वही उन्होंने बताया, इंसुलिन ले लिया, ठीक है, एकदम से डाउन हो गया तो कुछ मीठा होना चाहिए। और अप-, आप अपना खाना मिस नहीं करेंगे, ये नहीं कि खाना नहीं खाएँगे तो कोई ना, कुछ लोग सोचते हैं अरे खाना छोड़ दें तो ग्लूकोज नहीं बढ़ेगा, खाना तो खाना ही है, ठीक है। तो ये सब दवाइयों को लेकर के है, ये चीज़ आप लिख भी सकते हैं। एक दो एग्जाम्पल याद कर लें, जैसे इंसुलिन और मेटफॉर्मिन का दे दिया तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ठीक है ना, जब आंसर करेंगे आप एग्जाम में। Metformin advise the patient to take with oblique after food, आप बताएँगे कि ये चीज आपको खाने के साथ या खाने के बाद लेनी है। मॉनिटर फॉर मसल पेन, जब आप ये ले रहे हैं तो आप उससे बोलेंगे, आप चेक करते रहिएगा आपके मसल्स में दर्द तो नहीं हो रहा है, स्लीपीनेस, नॉइजिया, स्टोमक पेन या वेट लॉस, ऐसी कोई दिक्कत तो आपको नहीं दिख रही है ना कि स्लीपनेस, नींद नहीं आ रही है, जी मिचला रहा है, स्टमक पेन, पेट में दर्द हो रहा है, ये सब दिक्कतें तो नहीं आ गई हैं। तो इसके लिए आप पेशेंट को क्या करेंगे, एडवाइस करेंगे। देन अगर आप अकारबोज ले रहे हो तो advise the patient not to take sucrose, कि आप शुगर ना ले ड्यूरिंग हाइपोग्लाइसेमिक अटैक। अगर आपको हाइपोग्लाइसेमिया है तो आप शुगर नहीं लेंगे। As it may not be absorbed when acarbose is taken, क्योंकि जिस समय आप अकारबोज ले रहे हो तो शुगर आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होगी। तो ये कुछ चीजें हो गई, किस दवाई के साथ क्या इंस्ट्रक्शन देगा फार्मासिस्ट का रोल क्या रहेगा किस किस दवाई के साथ, तो ये आप पॉइंट यहाँ पे डाल सकते हैं। बाद बाकी ऊपर सारी काउंसलिंग थी हमारे पास, तो डायबिटीज को लेकर काउंसलिंग होगी हमारे पास। नाउ अस्थमा, अस्थमा के बारे में हम लोग और कहां पढ़ चुके हैं, कहां पढ़ चुके हैं, फार्माकोथेराप्यूटिक्स में, है ना, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, क्लियर है। तो अस्थमा के बारे में वहां से हम काफी सारी चीजें जानते हैं। तो <clears throat> क्या होता है अस्थमा? अस्थमा हम सबको पता है, जो हमारे हार्ट्स की नलियां होती हैं वो थोड़ी सी क्या कर जाती हैं, इन्फ्लेम हो जाती हैं, सिकुड़ जाती हैं, तो वहां से सांस लेने में फिर दिक्कत आती है। तो follow the asthma action plan that you have discussed with your doctor. तो कह रहा है जो यहां पर क्या होगा, जो फार्मासिस्ट होगा वो पेशेंट से बोलेगा जो आपने डॉक्टर के साथ अस्थमा का एक्शन प्लान कि कैसे अस्थमा आपका ठीक किया जाएगा डिस्कस किया है, वो आपको पूरी तरीके से फॉलो करना है। Take asthma medicine as prescribed, जिस प्रकार डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब करी है उसी प्रकार से आपको अस्थमा की मेडिसिन लेनी है। आइडेंटिफाई योर अस्थमा ट्रिगर्स, आप ये चीज पक्का नोटिस करें कि किन किन चीजों की वजह से, मान लो कहीं धूप में जा रहे हो, डस्ट में जा रहे हो, घर में सब्जी का छौंका लगा, डस्टिंग कर रहे हो, ठीक है, किन किन वजहों से आपको अस्थमा का अटैक आ जाता है, आप ये चीज नोट कर लें, ठीक है ना। Identify your asthma triggers and find way to avoid exposure to, और फिर कोशिश करें कि आप उनसे बचें, ठीक है ना। For example if the trigger for the particular patient is dust mites, अगर किसी का ट्रिगर डस्ट है या माइट्स है, try to reduce dust mites by cleaning the house. तो कोशिश करें कि पूरे घर को साफ सुफ रखें और डस्टिंग ना होने दो। वैक्यूमिंग, रिड्यूसिंग ऑफ और वॉशिंग स्टफ टॉयज, क्या करें, वैक्यूम क्लीनर का इस्तेमाल करें घर को साफ करने के लिए। जो स्टफ टॉय होते हैं ना जिसके अंदर रुई वगैरह वही रहती है तो उसके अंदर भी गंदगी जम जाती है, ठीक है, उसको धुल के रखें प्रॉपर, ठीक है। One may consider using anti dust mite mattress cover और एंटी डस्ट माइट स्प्रे। हम लोग यहाँ, यहाँ तक कि जो एंटी डस्ट माइट मैट्रेस, ऐसी मैट्रेस जो कि एंटी डस्ट और माइट के खिलाफ रहती है, मतलब उनको नहीं पनपने देती हैं, और ऐसे कवर हम उसके ऊपर लगा सकते हैं, ऐसे स्प्रे हम यूज कर सकते हैं जो एंटी डस्ट माइट होते हैं, ठीक है। Track your asthma control and know what to do if the situation changes. अपना जो अस्थमा का कंट्रोल है उसको ट्रैक करते रहें, किस प्रकार अस्थमा आपका कंट्रोल हो रहा है, और and know what to do if the situation changes, और जाने अगर सिचुएशन चेंज होती है तो आपको क्या करना है, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको बतानी है, यही तो काउंसलिंग होती है कि आपको किस तरीके से बीमारी से बचा जाए, ठीक है। अब ये तो हो गया अस्थमा के बारे में, ड्रग्स के बारे में बात कर लें। जो ड्रग कह रहा है, फार्मासिस्ट को समझाना पड़ेगा पेशेंट को कि जो ड्रग में cause stomach discomfort so take after food. अगर दवाई को आप ऐसी ले लोगे तो पेट में हलचल पैदा हो सकती है, ठीक है, गुड़गुड़ हो सकती है, तो कोशिश करें खाना खाने के बाद ही दवाई को लें। मे कोज सोर थ्रोट, गले में खराश हो सकती है दवाई लेने की वजह से, या हॉर्सनेस ऑफ वॉइस, आवाज में भारीपन आ सकता है। टू प्रिवेंट दिस, इसको रोकने के लिए rinse mouth with water after use, दवा लेने के बाद आप अपने गले को धुल, मतलब गरारा कर लें, गर करके या कुल्ला करके साफ कर लें। May require monitoring of blood levels, ठीक है ना, ब्लड लेवल की मॉनिटरिंग की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है, अगर पड़ती है तो फिर करना पड़ेगा। अब regarding MDI, meter dose inhaler, ये देखो ये इनहेलर है, ठीक है, और ये स्पेसर होता है, इसको स्पेसर कहते हैं, इसके आगे लगा करके इसको मुंह में रख करके ऐसे पंप करते हैं, ठीक है ना। स्पेसर है, इनहेलर है, यहाँ पीछे लगाया जाता है, जिस, जिस पार्ट को मुंह में लगाते हैं, यूज करते हैं, उसको स्पेसर कहते हैं, ठीक है। तो मीटर डोज इनहेलर अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस केस में आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी है। Ensure that the spacer is the correct one to fit your inhaler. आप ये सुनिश्चित करें कि जो स्पेसर है वो आपके इनहेलर का ही हो, किसी दूसरे इनहेलर का नहीं हो, अदरवाइज प्रॉपर दवा मुंह के अंदर नहीं जाएगी। If the spacer is in two parts fit them together. अगर स्पेसर के दो पार्ट हैं, कई बार सिंगल पार्ट दिख रहा है, दो अलग-अलग पार्ट होते हैं, तो उनको पहले हम जोड़ के एक सिंगल पार्ट बनाएंगे। If your inhaler contains a corticosteroid, ठीक है, rinse your mouth out with water after your dose. कह रहा है कि अगर आपके इनहेलर में क्या है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड है, वो तो बता ही देगा फार्मासिस्ट कि आपकी दवाई में जो इनहेलर है उसमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड है, तो आपको क्या करना है, अपने मुंह को धुल लेना है दवा के इस्तेमाल के बाद।
Spacers are available in different sizes and with face mask if needed. अलग अलग साइज में स्पेसर आते हैं इनहेलर के हिसाब से, और साथ साथ में फेस मास्क के उसके भी आता है, साथ में लगा होता है कि चेहरे पे कोई चीज़ ना जाए, दवा का असर ना जाए, तो वाला स्पेसर भी आता है। Spacer should be cleaned once a month, महीने में एक बार आपको इस स्पेसर को धुलना है अच्छे से विद माइल्ड डिटर्जेंट, हल्का सा साबुन ले लेंगे। Rubber and caps can be removed and clean allowing spacer to air dry. जो रबड़ और कैप्स वगैरह होती हैं ये सब ये हटा देंगे और इसको एयर ड्राई, हवा में सूखने के लिए छोड़ना है। Replace spacer every six to twelve month, छः से हर छः छः महीने से लेकर के एक साल के अंदर आपको अपना स्पेसर बदल देना है, नया स्पेसर लेना है। ये सारे इंस्ट्रक्शन एक फार्मासिस्ट किसको देगा काउंसलिंग के दौरान, किसको दे रहा है? पेशेंट को। Speak to your nurse और pharmacist if you experience problem using your inhaler and spacer device. अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है इनहेलर या स्पेसर को यूज करते हुए तो आप फार्मासिस्ट या अपने नर्स से डिस्कस कर सकते हैं। ऑलवेज रीड पेशेंट लीफलेट, है ना, पेशेंट लीफलेट जो होती है, एक पर्चा दिया होता है, उसको जरूर पढ़ें। Provided with your inhaler and spacer for any specific instructions. किसी भी प्रकार की खास निर्देशों के लिए आप अपना पेशेंट का जो लीफलेट होता है उसके अंदर पर्चा से निकलता है, उसको जरूर पढ़ें। ठीक है, ये तो होगी जनरल बातें। अब बात करें दवाई को लेकर के, जैसे मान लो अगर बीटा रिसेप्टर एगोनिस्ट का इस्तेमाल हो रहा है तो monitor for tremors and muscle pain. देखो अगर ये वाली दवाइयां दी जा रही हैं तो फार्मासिस्ट उसको बता देगा, भाई देखो ऐसा है, अगर कभी दौरा पड़े या मसल पेन आए तो हमको आके इन्फॉर्म करेंगे आप। थियोफाइलिन दिया जा रहा है तो वो पेशेंट से बोलेगा, patient on sustain release preparation should be told not to crush और च्यू द टैबलेट. ठीक है, जब ये वाली टैबलेट मेडिसिन दी जाएगी तो उसको बोल देगा कि टैबलेट को चबाना नहीं है या मुंह में तोड़ना नहीं है। एंटीकोलिनर्जिक दिया जाएगा तो monitor for dry throat, nausea, ये वाली दवा जब दी जाएगी गला तो नहीं सूख रहा है, जी तो नहीं मिचला रहा है, सर दर्द या धुंधलापन तो नहीं दिख रहा है, या पेशाब करते वक्त दर्द तो नहीं हो रहा है। ठीक है, तो ये सब फार्मासिस्ट का काम है। वो क्या करेगा, इन सब चीजों को पेशेंट से पूछेगा, पूछेगा नहीं तो उसको हिदायत देगा, अगर ऐसी कोई दिक्कत आए तो हमें आके बताए। कॉर्टिकोस्टेरॉइड दिया जाएगा तो उसको बता देगा कि इसको लगातार लेना है, एकदम से नहीं रोकना है। ठीक है, it need dose tapering before stopping. ठीक है ना, emphasize gargling of mouth after use of inhale medicine, gargle करके गला साफ कर लें जिससे कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड गले में ना रह जाए। तो ये सब चीजें जब दवाई देते वक्त आपको क्या करना है, दिमाग में रखनी है। तो इस तरीके से फार्मासिस्ट का रोल है काउंसलिंग करना। ये तमाम बातों में काउंसलिंग होती है कि दवाई से लेकर के जनरल बातों से लेकर के, ठीक है ना, ये सब काउंसलिंग चल रही है। तो काफी सारी बातें दिमाग में सेट हो गई होंगी आप लोगों के, और अगर आप लोगों के घरों में कोई पेशेंट है तो, तो बहुत ही आपको ईजी लग रहा होगा अब ये समझना। किसी घर में पेशेंट नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहां से समझें।
अब बात आती है ट्यूबरक्लोसिस। इसको भी हम लोग कहां पढ़ चुके हैं, कहां पढ़ चुके हैं, इसको भी हम लोगों ने फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में कवर किया हुआ है, ठीक है। तो आओ जरा देखें क्या है ट्यूबरक्लोसिस। हम सबको पता है, है ना, माइकोबैक्टीरियम जो, इसका जो बैक्टीरिया होता है उसके द्वारा ये फैलता है। तो जब किसी को ट्यूबरक्लोसिस हो जाएगा तो उसको क्या-क्या बताया जाएगा, तो बताया जाएगा पेशेंट मस्ट बी इन्फॉर्म्ड, उसको बताया जाएगा अबाउट ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस के बारे में उसको सारी बातें बतानी है। How the disease spread, disease कैसे फैलती है, क्यों, क्योंकि भाई उसके घर परिवार को भी वो फैल सकता है अगर वो प्रॉपर ध्यान नहीं देगा तो। क्या साइंस हैं, क्या सिम्टम है, क्या परिणाम हो सकते हैं अगर आप ट्रीटमेंट नहीं लेंगे। Why treatment is long, treatment इतना लंबा क्यों है ये भी समझाना है, उसे बताना पड़ेगा। इसके कीटाणुओं को मरने में टाइम लगता है, अगर इसके कीटाणु या जर्म्स या बैक्टीरिया जो भी कह लो अगर नहीं मरते हैं तो वो आपकी बॉडी में बने रहेंगे और आपकी बॉडी से आपके जो अपने हैं यानी कि परिवार वाले हैं, बच्चे हैं, बीवी हैं, माता पिता हैं, उनको फैल सकता है, उनकी भी जान खतरे में जा सकती है, ठीक है ना। Why completion of treatment is vital, treatment का कंप्लीट होना क्यों जरूरी है। Adverse event during the therapy, क्या क्या एडवर्स इफेक्ट हो सकते हैं, कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट क्या रहेगी, ये सारी बातें आपको उसको समझानी है, ठीक है। फिर आपको उसे बताना है कि स्टे इन होम आइसोलेशन, आप घर में ही आइसोलेट रहेंगे, दूसरों से अलग रहेंगे। अच्छा, आइसोलेशन वाला एक्चुअली क्या होता है, आजकल कुछ बच्चे लोग कहेंगे सर ऐसा तो नहीं है। टीबी के एक्चुअली आजकल बहुत सारे प्रकार हैं, खास करके जो पल्मोनरी टीबी होती है ना, यानी कि लंग्स वाली, इसमें तो बिल्कुल अलग रहना पड़ता है। बाद बाकी आजकल टीबी की गांठ कहीं पे पड़ जाती है, हड्डी में पड़ जाती है, मांस में पड़ जाती है, लेकिन जो लंग्स वाली होती है वो खतरनाक होती है। तो लंग्स वाले में आपको आइसोलेशन रखना ही पड़ेगा, ठीक है, दूसरे से टच में ना आए। And should stay as far away from other people, दूसरे लोगों से दूर रहें, in house and while going outside. अगर आप घर पे हैं तो भी दूसरे लोगों से अलग रहें, आप बाहर जा रहे हैं तो भी दूसरे लोगों से दूरी बना करके रखें। Use a tissue paper to cover his mouth and nose while sneezing and coughing. जब खांस रहे हैं, छींक रहे हैं तो उसको ढक लें, एक टिश्यू पेपर रखें और फिर उस टिश्यू पेपर को डिस्ट्रॉय करना है प्रॉपर, ये नहीं कि ऐसे फेंक दिया, ठीक है। DOT directly observe therapy, visit house take place outside. आपको डॉट थेरेपी अपनानी है। डॉट थेरेपी को हम लोगों ने फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो सिंपल यहाँ रखें कि क्या अपनाना है, डॉट थेरेपी अपनानी है। इसमें होता क्या है, visit should take place outside. जो डॉट थेरेपी वाला जो आता है ना आपको रेगुलर चेक करने के लिए कि आप रेगुलर ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं, वो बाहर से ही, मतलब जैसे मान लो ये आपका दरवाजा होगा या खिड़की होगी, तो बाहर से ही आपसे सारी पूछताछ कर लेगा वो और चला जाएगा, घर में नहीं आएगा वो, ठीक है। The medication has no effect on strength, sexual function और वर्क एबिलिटी। लोगों को वहम है, पढ़ा हुआ है कि टीबी की दवाइयाँ खाने से ऐसा हो जाता है, बट आपको ध्यान रखना है, ये भी समझाना है कि हमारी ताकत पे, हमारी सेक्सुअल एक्टिविटी पे और हमारे काम करने की क्षमता पर इस दवा का कोई भी असर नहीं पड़ता। The drug must be taken constantly and without interruption. आपको दवाई लगातार लेनी है, बिना रुके लेनी है, है ना, ये नहीं कि आज ले ली कल नहीं ली, ऐसा नहीं करना है। Throughout the length of treatment, जितने दिनों तक ट्रीटमेंट चलेगा आपको लगातार मेडिसिन लेनी है बिना इंटरप्शन के, without interruption. The treatment take time because TB germs grow slowly and die slowly. Treatment में टाइम लगता है क्योंकि जो टीबी के जर्म्स हैं धीरे धीरे ग्रो करते हैं और मरते भी धीरे धीरे हैं वो। स्टे अवे फ्रॉम अल्कोहल, दारू से दूर रहें। It may cause liver damage, आपका लिवर डैमेज हो सकता है क्योंकि जो दवाइयां आप खा रहे हैं तो फिर दिक्कत आ जाएगी। If take any other medication inform the pharmacist. अगर इसके अलावा भी आप कोई और दवाइयां भी खा रहे हैं, आप कोई और ट्रीटमेंट भी चल रहा है तो उसके बारे में फार्मासिस्ट को बताएं। स्टॉपिंग थेरेपी टू सून और taking it infrequently can allow TB germs to develop resistance to the drug. अगर आप बहुत जल्दी अपना मेडिकेशन रोक देते हैं, एक दो महीने के बाद आराम तो पड़ना पड़ ही जाता है, आप सोचे हम तो ठीक हो गए, ऐसा नहीं करना है क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं या इनफ्रिक्वेंटली ले रहे हैं, इनफ्रिक्वेंटली का मतलब आज लिया, चार दिन लिया, दो दिन नहीं लिया, अगर आप ऐसा करते हैं जो टीबी के जर्म्स हैं आपकी बॉडी के अंदर उनमें रेजिस्टेंस डेवलप हो जाएगा दवा के खिलाफ, यानी कि दवा फिर उनके ऊपर असर नहीं करेगी। That is called resistance. Visit the clinic, ये क्लिनिक है, at least once in a month, महीने में एक बार आप क्लिनिक जरूर जाएं और सारी चीजें डिस्कस करें, दवाई से लेकर के जो जो चीज आपके साथ हो रही हैं। स्पुटम टेस्ट, यानी कि जो आपका बलगम होता है, will be perform to check that the drugs are effective. आपका स्पुटम टेस्ट किया जाता है महीने दो महीने में लगातार, जिससे कि चेक किया जाता है कि जो दवाइयां दी जा रही हैं वो इफेक्टिव हैं या नहीं है। उसके बाद pharmacist role in drug counselling, जैसे कि हम ऊपर पढ़ते आए हैं तो ड्रग काउंसलिंग को लेकर के, ठीक है ना, तो यहां से आप कुछ भी जो ये सारे एडवर्स इफेक्ट हैं वही पहले की तरह हैं। अगर इथेमब्यूटाल दे रहे हैं तो क्या-क्या साइड इफेक्ट आ सकते हैं आप याद कर लेंगे। आइसोनियाजिड दे रहे हैं तो क्या-क्या साइड इफेक्ट आ रहे हैं, यानी कि जो दवाइयां दी जा रही हैं तो उसके साइड इफेक्ट्स के बारे में पहले से ही फार्मासिस्ट उसको बता देगा कि ये ये साइड इफेक्ट आते हैं तो हमें बताना है, ठीक है, और ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो बताना है। तो दो दो तीन तीन चार चार साइड इफेक्ट आप इसके याद कर लेंगे दवाइयों के साथ, ठीक है। तो इसमें सारी दवाइयों को याद करना जरूरी नहीं है, कोई भी दो या तीन जस्ट एग्जाम्पल के लिए एक या दो कर सकते हो, ठीक है ना, क्लियर है। तो साइड इफेक्ट वही कॉमन कॉमन साइड इफेक्ट है। एक बार आप ये लिवर फंक्शन टेस्ट हो गया, क्लिनिकल हेपेटाइटिस हो गया, लिवर की दिक्कत आ सकती है, तो ये सब आपको क्या है उसको बता देना है कि आप ये दवाइयाँ खा रहे हैं, आपको ये सब प्रॉब्लम अगर आती है या दिखाई पड़ती है तो फिर आपको इन्फॉर्म करना है। क्लियर है। टीबी को लेकर के बातें हो गई। टीबी के बारे में और डिटेल में जाएंगे तो कहाँ जाएंगे, फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में। सेम सीओपीडी, ये भी हमने कहाँ पढ़ा हुआ है, फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में, इसके बारे में डिटेल पढ़ रखी है। खैर वहां से हमें मतलब नहीं, क्योंकि हम यहाँ पर मेनली काउंसलिंग की बात कर रहे हैं कि जिनको सीओपीडी हो जाती है तो किस प्रकार फार्मासिस्ट उनको काउंसलिंग करेगा या काउंसलिंग देगा।
ठीक है, तो सीओपीडी की बात करें अगर हम लोग तो यहाँ पे भी सेम चीजें हैं। सबसे पहले क्या रहेगा, स्टॉप स्मोकिंग। वो कहेगा भैया सबसे पहले तो आप क्या करो, स्मोकिंग अगर कर रहे हो तो स्मोकिंग को छोड़ दो। क्लियर। दूसरा उसको एडवाइस देगा avoid exposure to allergens. Allergen मतलब जिसकी वजह से आपको एकदम सांस उखड़ती है या सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, ठीक है, वो एलर्जन से जैसे अस्थमा में था वैसे यहाँ पर रहेगा, तो उनसे आप दूरी बनाएँ। ठीक है। Diminishing the quantity and viscosity of sputum can clear the airway. जो स्पुटम, जो बलगम होता है उसकी क्वांटिटी कम कर दी जाए या गाढ़ापन कम कर दिया जाए तो आपका एयरवे क्या होगा, क्लियर हो जाएगा। एयरवे का मतलब जो लंग्स की तरफ जाते हुए रास्ते हैं, है ना, ये हमारा लंग्स आखिरी में क्या है, एल्वियोलाई होता है, तो ये एयरवेज कहलाते हैं। अगर यहाँ पे जो स्पुटम है, बलगम है, वो गाढ़ा, उसका गाढ़ापन कम हो जाए या हल्का हो जाए तो एयरवे क्लियर हो जाते हैं। Clear the airway and improve pulmonary ventilation and gas exchange. उसको समझाया जा रहा है कि अगर ऐसा होगा तो आप इजीली सांस ले पाएँगे। डायरेक्टेड कफिंग, निर्देश, डायरेक्टेड निर्देशित कफिंग, खांसना किस प्रकार से है, consist of a slow maximal inspiration followed by breath holding. यानी कि जब आप कफ करेंगे तो कैसे कफ करना है, देखो क्या कर रहा है, कंसिस्ट ऑफ अ स्लो, धीरे से मैक्सिमल इंस्पायरेशन, धीरे धीरे अंदर सांस भरेंगे, फॉलोड बाय ब्रीथ होल्डिंग, फिर आप सांस को थोड़ा रोकेंगे फॉर सेवरल सेकेंड्स, कुछ सेकेंड्स के लिए, एंड देन टू और थ्री कफ, फिर <laughs> इस तरह से खांस देना है। ठीक है, हफ, हफ कफिंग में आल्सो भी इफेक्टिव। इस प्रकार से क्या होगा, वो जो कफ होता है बाहर आ जाता है। ठीक है, the technique consist of one और टू फोर्स्ड एक्सहेलेशन, फिर इस टेक्निक का तेजी से सांस को बाहर निकालना, exhalation from low to medium lungs volume with the glottis open. Glottis सांस ये खुला रखना है यहाँ से, इससे क्या होगा, वो थोड़ा सा गल बलगम वगैरह है जो वो बाहर आता है तो उसको आप फिर थूक देते हैं तो काफी हद तक रिलैक्स हो जाता है। तो ये आप क्या कर रहे हो, उसे इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, ठीक है, काउंसलिंग कर रहे हैं उसकी आप। ठीक है, avoid extremes of heat and cold, बहुत ज्यादा ठंडा या बहुत ज्यादा गर्म से बचें। Heat increase the body temperature, heat किसी गर्म जगह जा रहे हैं, धूप में चल रहे हैं तो बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, thereby raising oxygen requirement. अब हीट बढ़ती है तो वो क्या होता है कि हमको पता है ना, गैस जो होती है वो उड़ जाती है, तो बॉडी के अंदर से ऑक्सीजन की क्या होती है, ऑक्सीजन ज्यादा ज्यादा मात्रा में बाहर निकलेगी तो ऑक्सीजन की कमी आ जाएगी। Cold tend to promote the bronchospasm, और ठंडी जगह पे होने से ब्रोंकोस्पास्म यानी कि जो हमारे ब्रोंकाई हैं वो ऐसे स्पास्म कर सकते हैं, सिकुड़नेंगे, और सिकुड़ने की वजह से ये रास्ते क्या होंगे, बंद हो जाएँगे, तो ऑक्सीजन प्रॉपर लंग्स में नहीं पहुंचेगी। ठीक है ना।
ये सब बताना है पेशेंट को। Patient with COPD should adopt a lifestyle of moderate activity. उसको ऐसी लाइफस्टाइल अपनानी कि वहां पे बहुत हल्की फुल्की, बहुत हैवी एक्सरसाइज नहीं करेगा, नॉर्मल एक्टिविटी करेगा। Ideally in a climate with minimal shift in temperature and humidity, और खासकर ऐसे टेम्परेचर में एक्टिविटी करेगा या रहेगा जहां पे बहुत ज्यादा टेम्परेचर की शिफ्टिंग ना हो, यानी कि बहुत ज्यादा ठंडा गर्म ना हो। As much as possible the patient should avoid emotional disturbance. जहां तक संभव हो इमोशनली स्ट्रेस ना ले, है ना, इमोशन ना ले, ज्यादा इमोशनल की वजह से होने वाले स्ट्रेस ना ले, वरना दिक्कत होती है। एंड स्ट्रेसफुल सिचुएशन से दूर रहे, that might trigger a coughing episode. ज्यादा स्ट्रेस लेने से कफ, खांसी हो सकती है। टेक ऑक्सीजन इनहेलेशन, जरूरत पड़ती है तो ऑक्सीजन के इनहेलेशन ले सकता है। Cover nose with kerchief और water face mask if it is cold outside. Handkerchief है ये, ये क्या है, रुमाल, हैंकरचीफ जो होता है, अरे आगे लिखना चाहिए था, हैंकरचीफ यानी कि रुमाल और वियर फेस मास्क। अगर बाहर बहुत ज्यादा ठंडा है, जैसे सर्दियों में होता है, नाक पर ठंडक लगती है एकदम से, तो आप हैंकरचीफ लगा लें नाक पर या मास्क पहन ले। Exercise regularly to strengthen your heart and lungs. Exercise को लगातार करें जिससे कि आपका हार्ट और लंग्स मजबूत हो जाए। मेंटेन हेल्दी वेट, एक हेल्दी वेट रखें, ना बहुत कम ना बहुत ज्यादा। Being overweight can worsen asthma symptoms. अगर आप बहुत ज्यादा ओवरवेट हैं तो अस्थमा के सिम्टम्स क्रिएट हो सकते हैं, ठीक है। Do not expose to mite और डस्ट, जो डस्ट और माइट्स होते हैं उनसे दूर रहें। Use of meter dose inhalation, तो यहाँ पे आप पूरा तरीका है जो सीओपीडी वाले में, ये सेम तरीका आप वहां पे अस्थमा वाले में बता सकते हैं, ठीक है। कह रहा है at the completion of the home care instruction, जब आपने उसको होम केयर इंस्ट्रक्शन दे दिए हैं, the patient और care giver will be able to, जो केयर गिवर है या पेशेंट है अब वो सक्षम है किसके लिए, describe the rationale for using the MDI to administer inhaled medicine, कि किस प्रकार एमडीआई से मेडिसिन लेनी है। Describe how the medication enter the lungs, किस प्रकार वो दवा लंग्स में जाएगी। Demonstrate the correct steps in administering medication with the MDI, और आपको उसे डिमॉन्स्ट्रेट करना है कि इस तरह से लेना है एमडीआई को, इस तरह से अंदर लेना है, तो पूरा आपको उसको बताना पड़ेगा ये काउंसलिंग के दौरान, ठीक है ना। तो पूरी बात आप यहाँ लिख सकते हैं कि कैसे लिया जाएगा, या आपके काम में भी आ सकता है। Remove the cap and hold the inhaler upright, ठीक है। जो इनहेलर होता है, जब हमने पीछे देखा था, जैसे यहाँ पे हम देख सकते हैं, उसको ऐसे उल्टा पकड़ लेना अपराइट, ठीक है। Tilt your head back slightly and breathe out slowly, ऐसे हल्का पीछे करेंगे और ब्रीद आउट करेंगे, हल्का सांस बाहर निकालेंगे। Position the inhaler approximately 1 to 2 inches away from the open mouth, थोड़ा सा दूर रख करके, 1 से 2 इंच दूर रख करके उसे हल्का सा तिरछा रखेंगे, टिल्ट करेंगे। यूज है स्पेसर और होल्डिंग चैम्बर, आप स्पेसर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे अभी हमने पीछे देखा था।
When using a medicine chamber place the lips around the mouth piece, अपने होठों को स्पेसर के माउथ पीस पे ऐसे करके रख लेंगे। Press down on the inhaler to release the medication. फिर इनहेलर के पीछे हम जो, सॉरी स्पेसर के पीछे से जो इनहेलर है उसे प्रेस करेंगे, दबाएंगे, ठीक है, उसके अंदर दवा निकलेगी, ठीक है। Breathe in slowly through the mouth, फिर धीरे से हमें सांस लेनी है अंदर। Continue breathing in as the medication is release, जैसे जैसे मेडिसिन रिलीज हो रही है वैसे धीरे धीरे आपको अंदर इनहेल करना है। तो बेटा ये स्टेप्स हैं, ये, ये स्टेप्स आप चाहें तो दे सकते हैं, अच्छा रहेगा कि प्रॉपर स्टेप आपको भी ये काउंसलिंग के दौरान आपको बताना पड़ेगा, ठीक है ना, ठीक है। आगे आते हैं, फिर कह रहा है breathe slowly and deeply, hold your breath for ten to eight second. आपने ऐसे कर लिया, फिर आठ से दस सेकंड के लिए आपको क्या करना है, ब्रीथ को होल्ड करना है, to allow the medication to reach down your into your airways. फिर थोड़ी देर के लिए सांस रोक लेनी है जिससे कि जो मेडिसिन है वो अंदर तक चली जाए। रिपीट पफ्स एज डायरेक्टेड, फिर से दोबारा से आपको पफ लेने हैं, दवाई लेनी है, one to two minute between the puff, आपको दवाई लेनी है एक से दो मिनट के गैप के बीच में, जिस तरह का बताया गया हो। Apply the cap to MDI for storage, फिर वापस से आप कैप लगा देंगे, उसको स्टोर करने रख देंगे। After inhalation rinse mouth with water when using a corticosteroid containing MDI. अगर आपकी एमडीआई में यानी कि जो आपने दवा ली है उसमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड है तो आप क्या करेंगे, मुंह को पानी से फिर धुल लेंगे, ठीक है ना। फिर आप उसको बताएंगे describe how to clean the MDI, फिर आप उसे बताएंगे कैसे उसे क्लीन करना है। फिर डिस्क्राइब करेंगे how to assess the amount of medication remaining in the MDI. जो एमडीआई मीटर डोज इनहेलर में जो दवाई थोड़ी सी रह जाती है उसको कैसे इस्तेमाल करेंगे वही बताएंगे। डिस्क्राइब करेंगे how and when to contact the health care provider, कब आपको एक हेल्थ केयर प्रोवाइडर को कॉन्टैक्ट करना है, and how to obtain refill of the MDI prescription, और वापस से कब उसकी रिफिल फिल करनी है। ये तमाम बातें आपको उसे बतानी पड़ेगी क्योंकि उसको सांस की प्रॉब्लम हो गई है। क्लियर है? अगर ड्राई पाउडर ले रहे हैं तो ड्राई पाउडर इनहेलर कुछ ऐसा आता है, ओपन द माउथ, सीधा मुंह में लगा लेंगे, यहाँ पे तिरछा वगैरह करने की जरूरत नहीं होती है। Breathe in deeply through the inhaler, गहरी सांस लेंगे, hold your breath for ten second, ठीक है, दस सेकंड रोकेंगे, ब्रीद आउट स्लोली, फिर धीरे से सांस छोड़ेंगे, क्लोज द इनहेलर। यहाँ पे ज्यादा मचमच नहीं होती है, ठीक है, ज्यादा कुछ नहीं करना होता है, सांस मतलब, जो पाउडर वाला होता है सीधा लेकर के छोड़ देना होता है, उतना ज्यादा झंझट नहीं है इसमें, ठीक है ना। ओपन किया, ब्रीद आउट, सांस छोड़ी, मुंह पे लगा लिया, सांस ली, दस मिनट सेकंड के लिए रोका जिससे कि दवाई अंदर रह जाए, फिर धीरे से सांस छोड़ेंगे जिससे कि जो पाउडर वगैरह है वो बाहर ना निकल आए एकदम से, और फिर इनहेलर को क्लोज करके रख देंगे। क्लियर है बातें? यहां तक बात समझ में आ गई? चलें आगे।
ओके, तो AIDS, acquired immune deficiency syndrome है ना, इसकी काउंसलिंग बेटा थोड़ी सी लंबी रहती है क्योंकि इसमें कई पार्ट्स में काउंसलिंग होती है, या हम यूँ कह सकते हैं कई चरणों में काउंसलिंग होती है, ठीक है ना। तो काउंसलिंग यहाँ पर इसीलिए ये थोड़ा सा काउंसलिंग का जो पार्ट है एड्स का लेंदी रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर हम चार लाइनें लिख के नहीं छोड़ सकते हैं। बात को समझना क्यों ये जरूरी है, क्योंकि एड्स को, है ना, पहले काफी ए, आ, अपने एडवर्टाइजमेंट वगैरह भी आते थे। एड्स को हम लोगों ने एक बड़ी गंदी नज़र से, एक बड़ी गंदी बीमारी के रूप में हमारे समाज में उसकी एक इमेज बनी हुई है, ठीक है ना। किसी को टीबी होता है, किसी को कैंसर होता है, ठीक है, आदमी एक्सेप्टेड है, लेकिन किसी को एड्स हो जाता है तो आदमी जल्दी एक्सेप्ट नहीं करना चाहता है, ठीक है। और प्लस इस बीमारी को थोड़ा सा, आ, है, थोड़ा सा समाज में अलग नज़रों से देखा जाता है कि अरे एड्स हो गया इसको, तो गलत, सीधे दिमाग में गलत बात जाती है कि कुछ गलत काम किए होंगे। खैर, इसी वजह से इसकी काउंसलिंग भी थोड़ी सी लेंदी, मतलब कई चरणों में होती है इसकी काउंसलिंग, समझने की कोशिश करते हैं। तो there are several types of counselling in relation to H I V counselling. जब एच आई वी की काउंसलिंग होती है तो कई टाइप से होती है। द एसेंस, जो उसका निचोड़ है of the different types to provide for the different stages of the H I V infection. H I V के अलग-अलग इन्फ-, आ, इन्फेक्शन के पड़ाव होते हैं, तो उसका निचोड़ यह है कि हम उसको उस समय वो काउंसलिंग दें। ये सारी काउंसलिंग एक ही साथ नहीं दी जाती है, डिपेंड करता है कि पेशेंट किस पड़ाव पर है, उसी हिसाब से उसको वाली काउंसलिंग दी जाती है। तो हम हर प्रकार की काउंसलिंग यहाँ डिस्कस करेंगे, ठीक है। Uh, that and relation will go through. अब किस किस प्रकार की काउंसलिंग है, या हम यूँ कह लें कि कौन कौन से पड़ाव होते हैं एक एच आई वी पेशेंट के पास। तो एक पड़ाव होता है प्री टेस्ट काउंसलिंग, यानी कि जब कंफर्म नहीं हुआ है, टेस्ट के लिए जा रहा है, बड़ा डर लगता है कि यार यार एड्स का टेस्ट कराना पड़ेगा। ये एक मानसिक तौर पे ना इंसान को तोड़ना शुरू कर देता है। फिर रिजल्ट जब आ जाएगा पोस्ट टेस्ट, या फिर यूँ कह लो रिजल्ट नहीं आया है, काउंसलिंग रिजल्ट आया नहीं है, केवल इसने क्या दिया, सैंपल दे दिया ब्लड का, और उसके बाद फिर काउंसलिंग करनी पड़ती है पेशेंट की कि पेशेंट दिमागी तौर से मजबूत रहे। फिर प्रिवेंशन काउंसलिंग, उसके बाद एक काउंसलिंग प्रिवेंशन के तौर पर होती है किस तरह से आपको अपना बचाव करना है। बेरेवमेंट काउंसलिंग, ठीक है ना, ये काउंसलिंग वो होती है जब आप किसी को अपने को खो देते हैं, लॉस एक तरह का, और खोना ही लॉस नहीं होता है, कई प्रकार के लॉस होते हैं। क्राइसिस काउंसलिंग है और डिस्क्लोजर काउंसलिंग है। डिस्क्लोजर में फाइनली क्या होता है कि फाइनली आपको बताना है आप लोगों को कि मेरे को एड्स है या मेरे को ये बीमारी है, यानी कि एड्स की बात कर रहे हैं, तो किस प्रकार आप बताएँगे और किस प्रकार से आप लोगों को फेस करेंगे। तो ये अलग-अलग पड़ाव हैं, ये सारे पड़ाव की काउंसलिंग को हमें क्या करना है, समझना होगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें प्री टेस्ट काउंसलिंग, तो pre test counselling simply refer to counselling given to an individual prior to taking an HIV test. ये सिंपल सी काउंसलिंग है जो एचआईवी टेस्ट लेने से पहले काउंसलिंग दी जाती है। It is given to prepare the person for the HIV test and the implications of the taking the test.
ये दी जाती है जिसको एचआईवी होता है टेस्ट देने से पहले, and the implication of taking the test, और टेस्ट देने के क्या इम्प्लीकेशंस होंगे, क्या-क्या उसके इफेक्ट हो सकते हैं, ठीक है ना, क्या-क्या उसके इफेक्ट होंगे, तो इसीलिए ये काउंसलिंग होती है। तो pre test counselling has certain core objective, तो वो दो पॉइंट नहीं भी लिखेंगे तो उसका मेन ऑब्जेक्टिव हमें यहाँ लिखना होगा कि क्यों दे रहे हैं हम ये counselling. To explain the test and clarify its meaning, हमको समझाना पड़ेगा कि टेस्ट क्या है और क्यों जरूरी है। To help the patient to think about possible reactions to the test result, ठीक है, और हमको इस काउंसलिंग में पेशेंट को समझाना है कि जो टेस्ट का रिजल्ट हो सकता है वो कुछ भी हो सकता है, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी, तो अभी से आप घबराएँ नहीं, ठीक है ना। And who should be told if the test result is positive, who, uh, who could be informed and who could provide emotional support, ठीक है ना। तो रिजल्ट के बारे में तो उसे समझाना है कि कुछ भी हो सकता है, और and who should be told, वो किसको बताएगा, ठीक है, इसके लिए भी उसे तैयार किया जा रहा है कि भाई ये सोच लो अगर पॉजिटिव आता है तो आप किसको बताओगे, किसको बताना पड़ेगा, अकेले तो आप झेल नहीं पाओगे, दिमागी तौर से परेशान हो जाओगे। तो who should told if the test result is positive and who could be informed, किसको इन्फॉर्म किया जाएगा, and who could be provide emotional support, और ऐसा कौन सा शख्स है जो आपको ऐसी अवस्था में इमोशनल सपोर्ट देगा। इसके लिए आपको उसको क्लैरिफाई करना है, काउंसलिंग देनी है। To help the patient understand why the test is required and to make a decision about the test. Patient को समझाना, कई बार पेशेंट कहते हैं इनकार कर देता है, मेरे को टेस्ट नहीं कराना, ठीक है ना। तो पेशेंट को इस चीज के लिए समझाना है कि क्यों टेस्ट जरूरी है, ठीक है, और वो डिसीजन ले सके टेस्ट के बारे में। Correct myth and misinformation about the HIV. Pre counselling के टेस्ट से पहले तो उसको सही सही सारी जानकारी देनी है, क्या मिथ है, क्या भ्रम फैले हुए हैं, क्या गलत अफवाहें फैली हुई हैं, उसके बारे में भी पेशेंट को बताना होता है। तो ये प्री टेस्ट काउंसलिंग हो गई जिसके बारे में आपको बताना है। नाउ पोस्ट टेस्ट काउंसलिंग, ये काउंसलिंग हो जाएगी, टेस्ट हो जाएगा, टेस्ट होने के बाद की counselling. Post test counselling simply refer to counselling given to an individual after an HIV test, यानी जब एचआईवी टेस्ट हो जाएगा, उसका ले लिया जाता है, तो उसको काउंसलिंग दी जाती है। Is conducted and given irrespective of what the HIV test result is, यानी कि उसका सैंपल ले लिया गया है और टेस्ट के लिए चला गया है, अब रिजल्ट नहीं आया है तो क्या रिजल्ट होगा हमें उससे मतलब नहीं है। उसका सैंपल देने के बाद, क्योंकि अब वो सैंपल जा चुका है, अब उसकी मानसिक स्थिति थोड़ी सी और क्या हो गई है, परेशान हो गई है, वो और ज्यादा अंदर से परेशान हो रहा है कि यार टेस्ट जा रहा है, पता नहीं क्या हो गया, तो उसको फिर से क्या करना है, काउंसलिंग करना है। Post test counselling is aimed, इसका उद्देश्य है Discussing the HIV test result, कि टेस्ट रिजल्ट को डिस्कस करें कि पॉजिटिव नेगेटिव जो भी होगा जैसा भी होगा, ठीक है। And provide appropriate information, support, referral and encouraging risk reduction behaviour. ये सब चीजें ताकि उसके बाद हम लोग उसको क्या कर सकें, इंफॉर्मेशन दे सकें, प्रॉपर सपोर्ट दे सकें, रेफरल कि अगर कुछ ऐसा होता है या पाया जाता है तो आपको कहाँ जाना है, इनकरेज करें रिस्क रिडक्शन बिहेवियर कि किस प्रकार से आप अगर नहीं निकलता है, आपका नेगेटिव आता है, तो किस प्रकार आप अपने रिस्क को फर्दर आगे भविष्य में कम करें कि आपको एचआईवी ना हो, ठीक है। रिस्क मतलब समझ सकते हो क्या क्या चीजें हमको बचाना है जिससे कि एचआईवी ना हो, ठीक है। Importance of post test counselling, counselling after HIV test is important for the following reason. क्यों पोस्ट टेस्ट काउंसलिंग जरूरी है ये भी समझना पड़ेगा। तो इसके बहुत सारे रीजन है। फॉर पॉजिटिव टेस्ट रिजल्ट, अगर टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव आया है तो उसकी काउंसलिंग करनी पड़ेगी। Test counselling is given to convince the patient. अब हमें यहाँ पे पेशेंट को कन्विंस कराना है about the reality and seriousness of the situation, है ना। पेशेंट को कई बार इग्नोर कर जाता है कि अरे ठीक है होगा एड्स, मैं तो अपनी नॉर्मल लाइफ जी रहा हूँ। उसको समझाना है, कन्विंस करना है कि देखो अब आपको एड्स हो गया है, एचआईवी हो गया है, सिचुएशन की गंभीरता को समझे। It is often difficult for people to accept and believe. ये मुश्किल होता है इंसान के लिए ये मानना कि मुझे एड्स हो गया है। यस, ये रियलिटी है। That they are HIV positive based only on the result of the blood test, specially if they are feeling healthy and strong. कोई इंसान हट्टा कट्टा है, एचआईवी का तो पता ही है, एचआईवी में इंसान नॉर्मल रहता है शुरुआत में, फिर अगर प्रॉपर इलाज नहीं करेगा तो लंबे समय के बाद बीमारी आती है। आज की डेट में मान लो उसे अभी संक्रमण हुआ है साल महीने साल भर पहले, तो वो हट्टा कट्टा फील करता है। जब वो हट्टा कट्टा फील कर रहा है, हेल्दी फील कर रहा है, स्ट्रांग फील कर रहा है, तो वो मानने को राजी नहीं होता कि शायद ब्लड टेस्ट गलत हो गया है मेरा, मेरे को एचआईवी नहीं है, ठीक है। एक तो यहाँ पे इसको कन्विंस कराना होता है। To ensure understanding of the test result, वो सुनिश्चित करता है कि टेस्ट रिजल्ट को आप अच्छे से समझें patient. To help client cope with the positive result, वो ये काउंसलिंग इसलिए होती है कि जब पॉजिटिव रिजल्ट आ गया है तो उसके साथ एक तरह से कोप, कोप मतलब एक तरह से हो सकता है कि उसके साथ समझौता कर ले, कि समझौता करने मतलब है कि हाँ समझे कि यार मेरा ही रिजल्ट है और मैं ही एचआईवी पॉजिटिव हूं। To provide information about the dangers infecting other, information देनी है कि आप दूसरे को इन्फेक्ट कर सकते हैं। And getting reinfected with different strain of the virus. HIV के तीन चार प्रकार के अलग-अलग स्ट्रेन्स होते हैं, सभी प्रकार के अगर आ जाएंगे आपके अंदर तो आपकी फिर अवस्था या हालत बहुत जल्दी गंभीर हो जाएगी। अगर आपके अंदर एक ही टाइप का स्ट्रेन है, एक ही प्रकार की वैरायटी मौजूद है, तो, तो आप एक लंबा जीवन जी सकते हो, हो सकता है अपनी नॉर्मल जिंदगी जी जाए पूरी। दूसरा क्या है, आप दूसरे को इन्फेक्ट कर सकते हैं, अपने पार्टनर को इन्फेक्ट कर सकते हैं। इस चीज को समझाना होता है, काउंसलिंग करनी होती है, ठीक है। To understand the need, counselling बेटा क्यों जरूरी है ना, कुछ लोग बीच में देखा था एड्स होता है तो दूसरों को भी फैलाने में लग जाते हैं, इतना अंदर अपने अंदर घृणा भर लेते हैं कि मुझे हो गया तो पूरी दुनिया में फैला दूं मैं। ये सब चीजें समझनी होती है इंसान को।
To understand the need for careful planning, हमको ये उसको समझाना है कि जरूरत है एक केयरफुल प्लानिंग की, ठीक है, एक आपको प्लान तैयार करना है। And importance of medical attention for patient who want to have children, और खास करके अगर आप भविष्य में शादी आपकी हो चुकी है और आप बच्चा चाह रहे हैं तो किस प्रकार आप उस बच्चे को कंसीव करेंगे जिससे कि उसको एचआईवी ना हो। To help the patient with the issue of disclosure, और फाइनली आप किस प्रकार डिस्क्लोज करेंगे, लोगों को बताएंगे, अपने चाहने वालों को बताएंगे, अपने परिवार में बताएंगे कि मेरे को एचआईवी है, इसके बारे में भी हेल्प करता है कौन, पोस्ट टेस्ट काउंसलिंग। नाउ ये तो हो गया रिजल्ट पॉजिटिव। अगर रिजल्ट नेगेटिव है तब क्या करना है, for negative test result to explain the window period and the possible need for retesting. तो उसे बताया जाएगा कि भाई देखो ऐसा है कि मान लो कोई था, उसने मान लो अनप्रोटेक्टेड सेक्स किया और एक दो महीने पहले किया, ठीक है, और उसको डाउट हो रहा है कि मेरे को एचआईवी है, उसने आगे टेस्ट कराया अपना, लेकिन टेस्ट उसका नेगेटिव निकला, तो उसको समझाया जाएगा कि देखो एचआईवी के लग, आ, वो आने में, बॉडी के अंदर आने में छः महीने से लेकर के साल भर कम से कम लग जाता है, अभी आपको तीन ही महीने हुए हैं, तो आपको दोबारा से आकर के टेस्टिंग करवानी होगी, उसे समझाना होगा काउंसलिंग में, ठीक है। टू हेल्प द क्लाइंट या patient develop a plan for remaining negative, और साथ साथ उन्हें समझाना होगा कि अब आगे कभी भी कोई ऐसी एक्टिविटी ना करे कि वो पॉजिटिव हो जाए, that is our risk reduction plan. और यही होता है रिस्क रिडक्शन प्लान। यहाँ डिस्कस करना होगा कि क्या क्या एक्टिविटी ना करे या कभी कुछ एक्टिविटी होती है तो उसमें कैसे बचा जाए, ठीक है। तो रिस्क रिडक्शन प्लान उसका डिस्कस किया जाता है। एक टेस्ट पॉजिटिव आता है, एक टेस्ट नेगेटिव आता है तो भी काउंसलिंग होती है, और कई बार इनडिटर्मिनेट टेस्ट आता है, मतलब रिजल्ट आया ही नहीं, ना पॉजिटिव ना नेगेटिव, पता ही नहीं चल रहा। Indeterminate test result mean the test results are inconclusive, उसका कोई रिजल्ट नहीं आ पाया, कुछ होगी गड़बड़, मशीन गड़बड़ी रही या जो भी कुछ गड़बड़ रही, meaning it does not indicate either negative और पॉजिटिव, उसके टेस्ट में कुछ समझ में नहीं आया कि वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। This does not occur very often, ये जा-, आमतौर पे नहीं होता बट कभी कभार हो जाता है, but it can happen to some people, कुछ लोगों के साथ ऐसा रिजल्ट आता है। To explain the need for retesting, अब यहाँ पे दोबारा से रीटेस्ट करना पड़ेगा, ये उसको समझाना पड़ेगा भैया रीटेस्ट होगा दोबारा से, देखो इनडिटर्मिनेट रिजल्ट आया है। तो कई बार लोग कहते हैं नहीं एक बार तो हो गया, अब आप नहीं करा रहे, दोबारा बाहर में जाओ, करवाना पड़ेगा, जरूरी है। And the reason that the result could have been indeterminate, और साथ साथ में उसे रीजन बताना होगा कि क्यों आपका रिजल्ट इनडिटर्मिनेट रहा, क्यों वो प्रॉपर निष्कर्ष पे नहीं आया। To help the client develop a plan for protecting him herself from HIV, और साथ साथ में उसको ये भी बताना होगा कि आप किस तरह से आगे भविष्य में अपने आप को आप एचआईवी से बचा के रखेंगे। क्लियर हो गया, तीन तरह के रिजल्ट आ गए हमारे पास, ठीक है, उसकी काउंसलिंग हो गई। अब एक होती है प्रिवेंशन काउंसलिंग।
तो किस तरह से अपने आप को बचाना है ना, अब वो आ ही गया है और नेगेटिव निकली गया है तो प्रिवेंशन काउंसलिंग एक होती है। Prevention counselling is similar to pre test counselling as it provide an opportunity for the counsellor या client to negotiate and reinforce a plan to reduce और eliminate the risk of HIV transmission. तो प्रिवेंशन काउंसलिंग सिंपली सिंपल सा क्या है, प्री टेस्ट काउंसलिंग ही होती है, टेस्ट से पहले ही काउंसलिंग जैसा ही होता है। यहाँ पे सिंपली वो मिल करके एक प्लान तैयार करते हैं, वो काउंसलिंग करता है कि किस तरह से आप रिड्यूस कर सकते हैं या बिल्कुल ही अपनी लाइफ से एचआईवी के रिस्क को हटा सकते हैं। ठीक है, prevention counselling can also be given to relatives. Prevention counselling साथ साथ में, अच्छा ये तो हो गया उसके लिए कि मान लो पेशेंट नेगेटिव निकला, अगर वो पॉजिटिव है तो प्रिवेंशन काउंसलिंग रिलेटिव्स को भी देनी है, है ना। मान लो क्यों देनी रिलेटिव्स को, मान लो किसी को है, जो पेशेंट है उसका मान लो कभी जख्म हो गया, कुछ कट गया, तो दूसरा जो उसका परिवार वाला है वो ऐसी खुले हाथों से ही जख्म साफ करता है, गलत बात, आपको ग्लव्स पहन के करना पड़ेगा। तो ये काउंसलिंग देनी पड़ेगी कि आप उसके खुले जख्मों को कभी सीधा हाथ से टच नहीं करेंगे। तो रिलेटिव्स को भी काउंसलिंग देनी होती है of an infected person so as to protect them from contacting the infection, जिससे कि उनको इन्फेक्शन ना हो जाए in the process of caring the people living with HIV, है ना। जब वो उनके परिवार वाले एक एचआईवी पेशेंट जो उनका परिवार का या उसका केयर कर रहे हैं, देखरेख कर रहे हैं, उसके देखरेख के दौरान उसके परिवार में किसी को एचआईवी ना हो जाए, उसके लिए भी काउंसलिंग होती है। तो ठीक है, पीपल लिविंग विद एचआईवी या AIDS, people living with HIV AIDS, ठीक है, पीएलडब्ल्यूएचए। तो ये शॉर्ट फॉर्म बार बार हम इस्तेमाल करेंगे आगे। अब prevention, forms of prevention counselling, किस किस प्रकार की प्रिवेंशन काउंसलिंग होती है। एक होती है प्राइमरी प्रिवेंटिव काउंसलिंग, ठीक है, एक होती है सेकेंडरी प्रिवेंटिव काउंसलिंग। तो प्राइमरी प्रिवेंटिव काउंसलिंग में क्या है, this is the counselling given to an individual to avoid contacting an infection. ये शुरुआती काउंसलिंग है, एक इंसान को दी जा रही है, मतलब आपको हमको किसी को भी दी जा सकती है कि आप किस प्रकार से एचआईवी से बचेंगे। फिर है secondary preventive counselling, this is the counselling given to an individual who is positive. अब ये उसको काउंसलिंग दी जा रही है जिसका टेस्ट रिजल्ट क्या आया है, पॉजिटिव आया है, to help reduce the risk of reinfection. ठीक है, टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव आ गया है तो अब उसको काउंसलिंग दी जा रही है कि आपको दोबारा से किसी और से री इन्फेक्शन नहीं हो जाना है, यानी कि किसी और से वापस से इन्फेक्शन नहीं ले लेना। ये नहीं समझना है कि मुझे तो अब एचआईवी हो गया है, अब मैं कुछ भी करूंगा मेरे को दोबारा से एचआईवी नहीं हो सकता, गलत बात।
आज चार प्रकार की वैरायटी है एचआईवी के, एचआईवी 1 2 3 करके, अगर सारे एक साथ आ गए आपकी बॉडी में तो आपकी बहुत जल्दी डेथ हो जाएगी, तो आपको दोबारा से री इन्फेक्शन नहीं होना है, ठीक है। It is also given to the family, ये साथ साथ में सेकेंडरी काउंसलिंग फैमिली को भी दी जाती है, स्पाउस पति या पत्नी उसको भी दी जाएगी, एंड केयर गिवर जो ध्यान रखता है उस, अ, पेशेंट का उसको भी दी जाती है, of any infected person to enable them to be able to give a proper care of the P, uh, P L W H A as well as to protect themselves. तो सेकेंडरी काउंसलिंग किसको दी जा रही है कि जिसको इन्फेक्शन है दोबारा से इन्फेक्शन ना हो जाए, परिवार वालों को दी जा रही है, पति पत्नी जो होगा उसको दी जाती है, इन्फेक्टेड पर्सन का जो देखरेख कर रहे हैं उनको दी जा रही है ताकि उनको ना हो जाए, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये सेकेंडरी प्रिवेंटिव काउंसलिंग होती है। तो प्रिवेंटिव काउंसलिंग समझ में आई क्या होती है। अब बेरीवमेंट, बेरीवमेंट क्या होता है? बेरीवमेंट का सीधा होता है use to describe any event that include loss, किसी की मौत हो जाना, है ना, मौत होना ही सबसे बड़ा लॉस होता है। तो जो बेरीवमेंट का मतलब है कि कोई भी ऐसी घटना जहां पे नुकसान होता है बीमारी की वजह से। So this could mean losing a job. अब यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आप इस बीमारी की वजह से, मान लो कई बार पहले ऐसा होता है, इवन अभी भी होता है कि बीमारी होगी तो आप अपना जॉब से हाथ धो बैठे या जॉब चली गई आपकी, ठीक है। और द डेथ ऑफ समवन, या किसी की क्या हो गई, मौत हो गई, ठीक है। तो ये बिरीवमेंट, बिरीवमेंट का मतलब सीधा क्या, लॉस। लॉस किसी भी प्रकार का हो सकता है, जॉब का, फाइनेंशियल लॉस, ठीक है, आ, किसी की डेथ हो गई है, ठीक है। तो bereavement can also be termed as grief. Bereavement को हम लोग कह सकते हैं दुख, जो एक अंदर एक बहुत जबरदस्त तरीका इमोशनल पीड़ा या दुख होता है बॉडी, हमारे मानसिक तौर पर, उसको भी हम बेरीवमेंट कह सकते हैं। Bereavement in relation to H I V AIDS, अगर हम एच आई वी एड्स के टर्म में कहें, could be grief over the loss of dear one. यह एक प्रकार का दुख होता है कि हमारा जो प्यारा है, प्यारा सबसे चाहता इंसान, अब उसको एड्स हो गया है, वो अब हमारे यहाँ क्या होगा, दुनिया से चला जाएगा, आज नहीं तो कल। ये एक तरह का दुख पैदा हो गया इस बॉडी के अंदर। और ग्रीफ अपॉन ए पार्टनर और फ्रेंड is H I V positive, या ये दुख हो गया कि अरे यार मेरे पार्टनर को एच आई वी हो गया है, मेरे दोस्त को एच आई वी हो गया है, एक तरह का दुख पैदा हो गया ये, ठीक है ना। ग्रीफ इज मल्टी डायमेंशनल, इसके कई रूप हो सकते हैं। It can be experienced on all level of the person, किसी भी लेवल से आप इसको महसूस कर सकते हैं। इन द हार्ट, मन से, दिमाग से, स्पिरिट से, ठीक है, और द बॉडी। तो आप तन मन धन जिसे हम लोग कहते हैं ना, तो हर तरीके से आप अपने आप को दुखी कर सकते हैं, इसके सारे लेवल हो सकते हैं। When death follows a terminal illness, जब टर्मिनल इलनेस मतलब आखिरकार जैसे कि एड्स है और डेथ हो जाती है, even though the family and friends know that the death is inevitable, मौत हो गई है आखिरकार एड्स से और परिवार वाले जानते थे आज नहीं तो कल इसकी मौत हो जाएगी, ये अटल है, मतलब इसको टाला नहीं जा सकता, इनएविटेबल है। And have watch the person slip away, और फिर उसको धीरे धीरे देख भी रहे हैं कि यार इसकी लाइफ 5 साल की जिंदगी बची है, अब मर जाएगा ये, अब मर जाएगा, है ना। कैसा कैसा गंदा सा फीलिंग होता है करके कि यार ये मेरा दोस्त है अब चला जाएगा, मेरा पत्नी है, मेरा पति है, ये अब मर जाएगा, मेरा बच्चा कोई भी है, स्लिप अवे, रोज ख्याल आ रहा है कि इसकी जिंदगी कम हो रही है। During the illness they are still left with a sense of loss, ठीक है ना, उनके अंदर अभी भी एक लॉस का जो सेंस है वो उनके अंदर है करके, तो बड़ा ही बड़ा ही एक क्रिटिकल सिचुएशन होती है और यहाँ पर काउंसलिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अदरवाइज जिसका लॉस हुआ है, जिस इंसान का, मतलब जिसका चाहता चला गया है, तो उसके दिमाग पे बहुत बुरा असर पड़ता है। पीपल ग्रीफ, ग्रीफ मतलब वही दुख, not only for the deceased, केवल जो मर गया उसके लिए ही नहीं, but also for the unfulfilled dreams. मान लो किसी का पार्टनर है, लाइफ पार्टनर है, है ना, उसकी डेथ हो गई है, तो उसके साथ उसने जो सपने देखे थे वो भी उसके अधूरे रह गए, उसका भी एक दुख होता है उसको। And plans for the future that they hope to share with them. तो यहाँ हम बात समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार जो बेरीवमेंट है, जो लॉस है, वो किस प्रकार का हो सकता है और कितना मानसिक तौर पे ये क्या होता है, पीड़ादायक होता है। There is no right away of coping with the death. यहाँ पर कोई भी ऐसा राइट या कोई भी ऐसा वो नहीं है कि हम इस डेथ से कोप अप कर लें, उभर आए कि इसकी डेथ हो गई है और एकदम से हम इससे उभर आए, ठीक है। People respond to loss in their own individual way. हर इंसान लॉस से अपने तरीके से उभरता है, किसी का सभी का त-, उभरने का तरीका सेम नहीं हो सकता है। The way a person respond is partly dependent on their relationship. ये डिपेंड करता है कि आपको उसका रिश्ता कैसे था with the deceased one, but it also depend on their own personality and upbringing. और साथ साथ में इस पे भी डिपेंड करता है कि आपकी परवरिश कैसे हुई है, ठीक है, उसी के हिसाब से आप उस दुख से उभर कर बाहर आते हैं, ठीक है। तो बेरीवमेंट ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक तरह से। अब हम करते हैं बेरीवमेंट की काउंसलिंग, कि काउंसलिंग में जब बेरीवमेंट की बात आती है तो काउंसलिंग में हमें क्या-क्या बातें करनी है पेशेंट के साथ। Counsellor have to handle bereavement with a great deal of caution. इस दुख को, इस पीड़ा को, उसको बड़ी ही सावधानी से क्या करना है, हैंडल करना है। Empathy is required on the part of the counsellor and not sympathy, ठीक है ना, सहानुभूति नहीं, एम्पैथी चाहिए।
उसको इस तरह से फील कराना है कि वो भी उसकी जगह पे मौजूद है, ठीक है, और उसको भी उतना ही दुख है जितना सामने वाले को दुख है। It is important to allow bereaved person to grieve and ventilate their feeling. It is important to allow, ये जरूरी है कि वो जो bereaved पर्सन है, जो जिसका लॉस हो गया है, वो पूरा अपने अंदर से अपना दुख जाहिर करे और अपनी फीलिंग को वेंटिलेट, निकलने दे अपने अंदर से बाहर जो भी कुछ है। आप उसको ये नहीं कह सकते अरे यार होता है ऐसा, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं हो गई, दुनिया सब लोग मरते हैं, आप ऐसा नहीं कर सकते। जितना उसके अंदर कष्ट है ना उसको निकलने दे, जो अपने अंदर की भड़ास है, बोलना चाह रहा है, दुख में जो बोलना करना चाह रहा है, वो उसको करने देना है। वेंटिलेट द फीलिंग, है ना, अपनी उसकी फीलिंग को बाहर निकलने दे। Communication is the key coping. Coping मतलब होता है किसी के साथ एक तरह का तालमेल। Communication is the key coping and adjusting to the new changes as a family goes through the grief. सबसे अच्छा जो इसका कोप करने का तरीका है, एडजस्ट करने का तरीका है कम्युनिकेशन, कि आप उनसे आप कम्युनिकेट करें, ठीक है। It is important to allow the family to talk, cry, vent their rage. ये जरूरी है कि फैमिली क्या करे, बात करे, रोए, रोना है तो रोए, अपने रोने को रोके नहीं। वेंट देयर रेज, अंदर की जो भड़ास सी निकल रही है ना, मतलब गुस्सा आ रहा है कि यार ये चला गया इंसान, उसको वेंट, वेंट मतलब निकलने दे बाहर, वेंटिलेशन दे दे। इवन सिट इन साइलेंस, अगर आपको अकेले में बैठने का मन कर रहा है तो अकेले में बैठे, ठीक है। और ग्रीव प्राइवेटली, कुछ लोग होते हैं सबके सामने रोने में थोड़ा सा उनको अजीब लगता है, तो अगर अकेले में जाके रोना चाहते हैं तो अकेले में जाके ग्रीव करें। Depending on how they feel, depend करता है कि वो कैसा फील कर रहा है। Remember that no two people will react the same way, ये ध्यान रखें, दो लोग, एक इंसान मरा है तो उस पर जरूरी नहीं है कि दो लोग एक ही जैसा बिहेव करें। एक का आ, दुख जाहिर करने का तरीका अलग हो सकता है, दूसरे का दुख जाहिर करने का तरीका अलग हो सकता है, ठीक है। तो कह रहा है remember that no two people will react the same way, दो लोग एक ही तरीके से बिहेव नहीं कर सकेंगे under similar situation, and the counsellor must give room for such differences. और जो काउंसलर होगा उसको इस टाइप की सिचुएशन में दोनों को ही समझना होगा और उनको अपना अपना हिसाब से अपने दुख जाहिर करने का लिए छोड़ देना होगा। ऐसा नहीं कि उनको कहे कि नहीं ऐसे नहीं, ऐसा ऐसा नहीं होता करके, ऐसे नहीं बोल सकता, ठीक है। Work with the patient to deal and develop personal strategies for coping with the situation. और साथ साथ में क्या करेगा, work with the patient, patient के साथ, पेशेंट कह लो या क्लाइंट कह लो, क्लाइंट यहाँ पे हो सकते हैं कौन, पेशेंट कह लो या क्लाइंट कह लो, हम लोग क्लाइंट मतलब उसके फैमिली मेंबर हो सकते हैं। To deal and develop personal strategies, उनके साथ डील करेगा और डेवलप करेगा strategies for coping with situation, किस प्रकार इस हालात से बाहर निकला जाए। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो बरीवमेंट काउंसलिंग में ये सब बातें होंगी। इसके गोल क्या है, क्या उद्देश्य है? The main goal of bereavement counselling is to increase the reality of the loss. हमें यहाँ पे काउंसलिंग का मेन उद्देश्य क्या है, वो समझें कि ये लॉस की रियलिटी ये सच में है, ठीक है, भ्रम नहीं है, रियल में हुआ है, इस चीज को समझना है। टू द मॉर्नर्स, मॉर्नर्स मतलब जो रो रहे हैं, जिनको दुख हो रहा है, and help provide psychosocial and emotional support to them, और उनको साइकोसोशल, सोशली, साइकोलॉजिकली और इमोशनल सपोर्ट दे सके। Bereavement counselling also help person to deal with spoken and unspoken feeling. Bereavement counselling में कुछ लोग होते हैं ना, बोल करके अपनी फीलिंग जाहिर कर लेते हैं, कुछ लोग चुप रह जाते हैं। दोनों ही प्रकार की फीलिंग्स को क्या है, उसको डील करना है यहाँ पे काउंसलर को। Which he is experience about the loss of loved one और द एचआईवी डायग्नोसिस। जो जिस प्रकार जो ये है ना, आ, जो जिनको दुख हो रहा है, है ना, दुख होने वाला या तो बोल के निकालेगा या बिना बोले करेगा, ठीक है ना। वो अपना जो about the loss of loved one और द एचआईवी डायग्नोसिस, अगर किसी को एचआईवी डायग्नोसिस हुआ है या उसकी मौत हो गई है तो या तो बोल के भड़ास निकालता है या बिना बोले निकालता है, तो उसके साथ जो काउंसलर हो रहा है उसको डील करना आना है। To help the person overcome difficulties of readjustment, ठीक है, टू हेल्प द पर्सन, लोगों की मदद करना जिसका चाहता जो खास इंसान इसको एचआईवी एड्स हो गया है या मर गया है, उसको क्या करना है, हेल्प करना, ओवरकम डिफिकल्टीज, उसकी डिफिकल्टीज को उसमें बाहर निकालने में हेल्प करना, जिससे कि रीएडजस्टमेंट कर सके अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में, वापस से अपना स्टार्ट कर सके आफ्टर द लॉस और डायग्नोसिस। डायग्नोसिस या लॉस होने के बाद वो अपनी रोजमर्रा की जिंदगी उसके चाहने वाले या वो खुद क्या कर सके, स्टार्ट कर सके। To help the person to be able to adjust to life after the an HIV diagnosis, और साथ साथ में अगर एचआईवी डायग्नोसिस हो गया है तो उसके बाद वो अपनी रोजमर्रा की जिंदगी को वापस से एडजस्ट कर सके। तो यही सब होता है, इसका मेन गोल और उद्देश्य यही है, ठीक है। स्टेजेस ऑफ बिरीवमेंट, बिरीवमेंट की स्टेजेस समझे। अब बिरीवमेंट थोड़ा सा लेंथी टॉपिक हो गया, लेकिन समझना पड़ेगा। होता क्या है, सबसे पहले डिनाइल। डिनाइल मतलब मना करना कि नहीं। This is usually the first reaction that people have to loss of the loved one और the diagnosis of HIV. HIV diagnose मुझे, मैं नहीं मानता, मुझे हो ही नहीं सकता। डिनाइल कर रहे हैं आप, खंडन कर रहे हैं, ठीक है। At first people tend to deny the loss has taken place and may withdraw from the usual social contact, ठीक है। और होता क्या है, जो सोशल कॉन्टेक्ट होते हैं उससे दूर हो जाते हैं। तो सबसे पहले खंडन कर देंगे, मुझे नहीं हो सकता, मना ही कर देंगे बिल्कुल। फिर गुस्सा आना स्टार्ट होता है, पता तो चल ही गया है, फिर अंदर से गुस्सा आता है, मैं ही क्यों, मुझे ही क्यों हुआ। There is a stage of anger at self या लव्ड वन, खुद के ऊपर आता है या जिसको हो गया है उसके ऊपर आता है, चाहने वाले को, कि भगवान the the world, the H I virus and the world in general. किस किस के ऊपर आ रहा है? खुद के ऊपर, अपने चाहने के वाले के ऊपर, भगवान के ऊपर, दुनिया के ऊपर, एच आई वी वायरस के ऊपर। कहां से आ गया तू मेरे पास? And the world in general, और पूरी दुनिया के ऊपर उसे गुस्सा आ रहा है। Question such as why me, और क्वेश्चन मैं ही क्यों, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, why did it happen to me, ठीक है।
Are asked over and again again, वो बार बार सवाल करता है मेरे साथ ही क्यों हुआ, मैं ही क्यों हुआ, ठीक है ना, गुस्सा आ रहा है उसे। द ग्रीविंग पर्सन, जो पर्सन जिसको दुख हो रहा है, may be furious at person who infected, who inflicted the hurt और एट द वर्ल्ड और लेटिंग इट हैपन। वो गुस्सा होता है इंसानों के ऊपर who inflicted the hurt even if he और she dead, ठीक है ना, जिसने उसे दुख पहुँचाया है, चाहे वो भले वो मर गया हो, है ना, बीमारी की वजह से मर गया हो, तो उसे गुस्सा आ रहा है कि क्यों, क्यों ऐसा कर दिया, क्यों चले गए तुम, ठीक है, या जिसने उसको ऐसा होने दिया उसके ऊपर गुस्सा दिखाता है वो। तो ये स्टार्टिंग कंडीशन होती है। Uh, he और she may also be angry with her himself for getting infected. वो खुद के ऊपर गुस्सा कि मैं कहाँ से मेरे अंदर इन्फेक्शन आ गया ये। और लव्ड वंस डाइंग, जो मर गया है रियलिस्टिकली नहीं, ठीक है यहीं तक रखेंगे इसे, उसे खुद के ऊपर भी क्या आ रहा है, गुस्सा आ रहा है। फिर वो बार्गेनिंग करना है, तीसरी स्टेज आती है। पहले क्या कर दिया, खंडन कर दिया, फिर गुस्सा आ रहा है उसे, अब वो बार्गेन करना स्टार्ट कर रहा है। क्या कर रहा है बार्गेनिंग में? बार्गेनिंग मतलब मोल भाव। कैसा मोल भाव कर रहा है? At this stage the grieving person may make bargain with God. अब वो भगवान के साथ बार्गेन करना स्टार्ट करता है ना। आप देख रहे होंगे कि कुछ सिचुएशन आपको तालमेल बैठ रही होंगी। If I do such and such will you take away the loss, अगर मैं ऐसा ऐसा कर दूँगा तो क्या आप मुझे ठीक कर देंगे, ठीक है। I promise I will better person, मैं वादा करता हूँ मैं बहुत अच्छा इंसान बन जाऊँगा। Hoping that the loss will disappear और मैजिकली बी मेड राइट। इस आशा में कि जो नुकसान हुआ है वो खत्म हो जाएगा या जादुई तरीके से गायब हो जाएगा। तीसरी स्टेज ये आ जाती है। चौथी स्टेज, अब डिप्रेशन आना स्टार्ट होता है उसको, ठीक है। At this stage the person feel numb, अब वो नम हो गया, शांत हो गया एकदम से। Although anger and sadness may remain, उसका तो गुस्सा और दुख है लेकिन वो नम हो गया, शांत हो गया, ठीक है। But the person feel tired and doesn't care any longer, अब वो थक गया है, वो किसी की परवाह नहीं कर रहा है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अ सेंस ऑफ होपलेसनेस, है ना, बिल्कुल आशा उसकी खत्म हो गई है। हेल्पलेसनेस, बिल्कुल उसे अब ऐसा लगता है कि अब मेरी कोई मदद नहीं कर सकता। Washes over the person and leave him और हर अनेबल टू मस्टर एनर्जी। वो अपने अंदर उतनी एनर्जी नहीं इकट्ठी कर पा रहा है कि वो कुछ काम करे। वो बिल्कुल जैसे नहीं एकदम पड़ गया अलग थलग से, एकदम डिप्रेस लोग जो होते हैं। To do anything and everyday functioning may also be a problem. और रोजमर्रा के काम भी अपने नहीं कर रहा, गंदा सा अनटाइडी सा पड़ा हुआ है। फिर फाइनली स्टेज आती है एक्सेप्टेंस की। अब वो फाइनली उसको क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। देखो ये इतनी तरी स्टेज से गुजरता है इंसान। At this stage there is a sense of resignation, अब वो रिजाइन कर देगा, ठीक है यार, है तो है। When anger, sadness and mourning, mourning मतलब रोना धोना, ठीक है, हैव टेपर्ड ऑफ, अब ये सब जा चुका है, सैडनेस एंगर सब चला गया, ठीक है। द पर्सन सिंपली एक्सेप्ट, अब वो सिंपली एक्सेप्ट कर लेता है reality of loss and lets go, कहता है ठीक है अब है तो है, चलो आगे बढ़ते हैं। बट मेमोराइजेस स्टिल रिमेन, जो मेमोरीज हैं ठीक है, वो अभी भी उसके दिमाग में है। It is not pleasant feeling but rather a feeling of being ready for whatever may come. अच्छी फीलिंग तो नहीं है बट कहता है ठीक है अब जो होगा देखा जाएगा, ठीक है, बढ़ जाता है आगे लाइफ में। Counsellor should listen actively to the patient and should be able to listen without judging और trying to guide the person. Counsellor को ऐसी अवस्था में पेशेंट को सुनना है कायदे से और बिना जज किए या बिना try to guide the person how to grieve, उसको ये नहीं बताना कि तुम ऐसे ग्रीव करो, ऐसे अपना दुख जाहिर करो, ये सब कुछ नहीं करना, उसे सुनना है केयरफुली। शोइंग कंपैशन, कंपैशन दिखाना है कि मैं तुम्हारे साथ हूं, बिल्कुल परेशान मत हो, तुम्हारे साथ कदम से कदम मिला करके तुम्हारे साथ चलने वाला हूं। और empathy should be the counsellor primary tool in helping client. तो एम्पैथी और कंपैशन ये उसके मेन हथियार होते हैं, क्योंकि ये एम्पैथी और जब कंपैशन दिखाता है तो पेशेंट को लगता है कि हाँ यार ये इंसान पूरी तरीके से मेरे दुख को समझ रहा है। तो समझ रहे हो, इस प्रकार से फाइनली जो <coughs> बिरीवमेंट होता है उसके ये स्टेजेस होती हैं। ये बात समझ में आ रही है। नाउ फाइनल स्टेज आती है डिस्क्लोजिंग की, है ना। स्टार्टिंग से करते चले आ रहे हैं, काउंसलिंग हो गई, प्री पोस्ट ब्रीवमेंट हो गया, दुखदायक हो गया, सब कुछ हो गया, एक्सेप्ट कर लिया उसने मेरे को बीमारी है। अब वो क्या करेगा, डिस्क्लोज करेगा। डिस्क्लोज मतलब बताएगा सबको कि हाँ मुझे एचआईवी है, ठीक है। तो क्या है, disclosure of HIV status में result in negative reaction from the people. लोगों से नेगेटिव रिएक्शन आ सकते हैं, जब नेगेटिव रिएक्शन आएंगे तो फिर उसका माइंड परेशान होगा, तो काउंसलिंग की जरूरत है। It is also advocated as a way to reduce stigma, ठीक है ना। अपनी बात को, स्टिग्मा होता है कलंक, धप्पा, तो अगर वो किसी को बताएगा नहीं तो उसको ऐसा लगेगा कि यार मैं एक धप्पा हूं, मैं कलंकित हो गया ना। एड्स, मैंने कहा ना एड्स थोड़ा सा अलग टाइप से लोग सोचते हैं, तो अगर वो बता देगा चार लोगों को, खासकर अपने फैमिली मेंबर्स को, और फैमिली मेंबर जब उससे प्यार दिखाएंगे तो एटलीस्ट वो यहां से समझ पाएगा कि नहीं यार मैं धप्पा नहीं हूं, मैं कलंक नहीं हूं। इस चीज, वो चीज उसके अंदर से थोड़ी कम होएगी, ये पीड़ा उसके अंदर से कम हो जाएगी। When disclosure bring HIV close to home for people, especially when it is loved one or a respected member of the community, it is easier for them to accept HIV than it is a stranger. तो कह रहा है when disclosure brings HIV close to the home, जब HIV का जो डिस्क्लोजर है घर पर लोगों को पता चलता है, खास करके जब when it is loved one, यानी कि किसी, किसी को घर में हुआ और वो सबका चाहता है, या एक respected member of the community, या कम्युनिटी में एक रेस्पेक्टेड इंसान है, उसके बारे में लोगों को पता चलता है, तो ये आसान होता है उसको एक्सेप्ट करना, क्योंकि वो हमारा चाहने वाला है, बजाय इसके कि किसी स्ट्रेंजर, एक अजनबी के बारे में पता चला अरे अच्छा इसे एचआईवी है, तो आदमी दूर भागता है। लेकिन अगर वो अपने ही परिवार का है, अपना चाहता है, तो लोग जल्दी उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं।
ठीक है। The counsellor should help prepare the patient emotionally for the outcome of disclosing. यहां पर काउंसलर को क्या करना है, पेशेंट को प्रिपेयर करना है इमोशनली कि जब आप डिस्क्लोज करोगे, बताओगे लोगों को या अपने परिवार में कि मुझे एचआईवी है, तो क्या-क्या रिएक्शंस आ सकते हैं। एंड हेल्प, उसकी मदद करेगा identify who the disclosure might affect, कि किसको डिस्क्लोज करने से ज्यादा अफेक्ट पड़ेगा, स्पाउस, पति पत्नी हो सकता है, बच्चे हो सकते हैं। And to be aware of potential negative consequences, और सावधान रहें, जब आप इनको बताओगे तो हो सकता है इनकी तरफ से कोई जबरदस्त नेगेटिव रिएक्शन आए, तो आपको अपने आप को संभाल के रखना है। The counsellor should also ensure that there is adequate support and preparation before and after disclosing. Counsellor यहां पर यह सुनिश्चित करेगा कि उसे पर्याप्त सपोर्ट मिले, ठीक है, adequate support and preparation before and after disclosing, यानी कि जो उसके क्या है, जब वो डिस्क्लोज करेगा तो उससे पहले और बाद में उसे प्रॉपर सपोर्ट मिले, उसे इस चीज को सुनिश्चित करेगा। पीएलडब्ल्यूएचए जो पेशेंट होते हैं may need support to disclose their status, उनको सपोर्ट चाहिए होता है कि वो अपनी बात को, अपने स्टेटस को बता सकें अपने जो चाहते लोग होते हैं उनको, ठीक है। And need support to cope with their feeling about the information, और उनको भी सहारे की जरूरत होती है, सपोर्ट की जरूरत होती है, जिससे कि वो अपनी फीलिंग को क्या कर सकें, अपने फीलिंग को साझा कर सकें। This is what make disclosure counselling a complicated. बस यही चीज है कि जो डिस्क्लोजर काउंसलिंग होती है सबसे ज्यादा मुश्किल होती है, क्योंकि यहाँ हमको किसी और को बताना होता है, ठीक है। ये एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है because the counsellor has to give support to the primary client but also to the significant other. यहां पर काउंसलर को जो प्राइमरी क्लाइंट है, जिसको इन्फेक्शन है, उसको तो काउंसलिंग करनी करनी है, और to the significant other. Significant other का मतलब है जो उसके चहीते हैं, पति पत्नी बच्चे, उनको भी काउंसलिंग करनी पड़ रही है कि भाई देखो इसे एचआईवी है तो कोई ऐसी वैसी बात नहीं है, ठीक है, हो जाता है। Uh, okay, and in some instances it is counselor that may have to disclose the HIV status of the client to the loved one. और कुछ केसेस में ऐसा होता है कि काउंसलर को ही जाकर के बताना होता है कि भाई आपके इस इंसान को एचआईवी हो गया है। तो काउंसलर का रोल एचआईवी के केस में बहुत बड़ा होता है। बात समझ में आ गई, क्लियर है? ओके, तो ये वाला लेक्चर भी हमारा खत्म हो जाता है, ठीक है। एड्स वाले पार्ट को थोड़ा सा एक या दो बार पढ़ेंगे जिससे कि वो अच्छे से क्लियर हो जाए। क्लियर है बातें? नोट्स हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन।